दूसरा है पुंसवन संस्कार। दूसरा है पुंसवन संस्कार। ये पुंसवन संस्कार दूसरे या तीसरे महीने में जनरली किया जाता है। तो इसके लिए हमने इसमें श्रीमद् भागवतम से एक कोट दिया है और ये श्लोक का अनुवाद है, ये तात्पर्य नहीं है, श्लोक का अनुवाद है, जिसमें आ, ये माता देवहूति और कर्दम ऋषि, जब उनका माता देवहूति गर्भवती हो जाती हैं तो उसके बाद में उनके नियम बताएं। उसके बाद में आ, भगवान कपिल ये सब एक्सप्लेन करते हैं कि जीव की गर्भ में कैसी अवस्था होती है और उसका शरीर का निर्माण कैसे होता है, और उसके बाद में वो भगवान से प्रार्थना करता है कि मुझे यहाँ से निकालिए, मैं अगले बार अब हंड्रेड परसेंट भक्ति करूँगा, इस बार मैं संसार के लोगों में नहीं जाऊँगा, मैं केवल भगवान की भक्ति करूँगा, भगवान आप मुझे शक्ति दीजिए, मुझे बुद्धि दीजिए, मुझे भक्ति दीजिए, ऐसी प्रार्थनाएं करता रहता है। तो जो पहला महीना होता है जब स्त्री गर्भवती धारण करती है तो पहले स्कल बनना ही स्टार्ट होता है थोड़ा थोड़ा, लेकिन उसके बाद में दो महीने के अंदर हाथ, पाँव, अंग इत्यादि आकार तैयार होते हैं। तीसरे महीने तक नाखून, उंगलियां, अंगूठे, रोएं, हड्डियां तथा चमड़ी प्रकट होती है और इसी में जनेन्द्रिय। तो ये जो पुंसवन संस्कार है, पुंस का मतलब होता है जीव, तो पुंसवन संस्कार का मतलब होता है कि इसमें जो जीव आ गया है उसकी जनेन्द्रिय जागरूक होती है, तो उसी में डिसाइड होता है ये लड़का होगा या लड़की होगी, ये तीसरे महीने में डिसाइड हो जाता है। तो ये एक संस्कार है जिसमें यदि कोई पुत्र प्राप्ति करना चाहता है तो यह संस्कार उसे करना चाहिए, लेकिन इसका उद्देश्य केवल पुत्र ही हो ऐसा नहीं है। यह संस्कार का उद्देश्य है गर्भवती का गर्भ रक्षण के लिए करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादातर देखा गया है कि जितने भी मिसकैरेजेस होते हैं वो जनरली दूसरे, तीसरे, चौथे महीने के बीच में ज़्यादा होते हैं, ये ज़्यादा होता है। ऐसे तो सातवें आठवें महीने में भी हो सकते हैं, लेकिन इन समय में ज़्यादा होता है। तो गर्भवती स्त्री को चाहिए कि पुंसवन संस्कार जो है, यह संस्कार गर्भ के रक्षण के लिए होता है, और यह संस्कार में भगवान से विशेष प्रार्थना की जाती है कि भगवान ओम पुमांसो महाविष्णु वासुदेवो अच्युतानंत उभौ, ऐसे मंत्र हैं। उन मंत्रों का अर्थ ऐसा है कि हे भगवान, हे विष्णु, आप गर्भ में समाइए और आप इनकी रक्षा कीजिए, ऐसे ही मंत्रों का अर्थ है। तो कुछ लोग कहते हैं कि भाई पुंसवन संस्कार करने से केवल पुत्र ही होगा, तो नहीं, ये पुत्र होगा या पुत्री होगी तो भगवान निर्भर करेंगे। लेकिन अगर आपने गर्भाधान अच्छे से और पुंसवन संस्कार अच्छे से कराया तो चांसेस ज़्यादा हैं कि पुत्र ही होगा।
इसके लिए। अब ये बार बार पुत्र की बात इसलिए आ रही है क्योंकि हमने पहले ही बताया कि हम धर्म के लिए पुत्र को उत्पन्न करना चाहते हैं, जो आकर के धर्म के विचार करे, धर्म की सेवा करे, भगवान की सेवा करे, इसके लिए पुत्र चाहिए। जैसे पिंडदान करने के लिए पुत्र चाहिए, तो क्या पुत्री नहीं कर सकती? कर सकती है, लेकिन पुत्र का आवश्यकता अधिक है और होना भी चाहिए, क्योंकि समाज में जितने पुत्र होंगे वही गुरुकुल जाएंगे, वही ब्रह्मचारी बनेंगे, वही सन्यासी बनेंगे। जो कन्याएं हैं वो सन्यास नहीं होती, वो सन्यास नहीं ले सकती, वो गुरुकुल नहीं जा सकती। इसके लिए पुत्री पुत्र प्राप्त कराने का प्रयत्न होना चाहिए। और इसमें कोई फेमिनिज्म या इस बातों को आप मन में मत लाइएगा कि हम स्त्रियों के विरोध में हैं या स्त्री कम चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। स्त्री के बिना भी जीवन नहीं है, लेकिन इसका उद्देश्य जो बता रहा हूँ उसे आप समझिए, ठीक है। तो ऐसे आगे भी उसके बहुत सारे श्लोक हैं और उनमें ये सब एक्सप्लेन किया गया है कि किस प्रकार गर्भ की अवस्था है। तो आप तीसरा स्कंद इकतीसवें अध्याय का वो पूरा चैप्टर पढ़ेंगे तो गर्भ के बारे में पूरा डिटेल बताया गया है कि किस किस प्रकार से गर्भ की अवस्था होती है, ठीक है। तो ये है Punsavana संस्कार। अब आपके अगर फिर भी कोई प्रश्न होंगे तो आप रखिएगा, मैं Simantonnayana कंप्लीट करने के बाद आपका प्रश्न लूंगा। Simantonnayana संस्कार, सीमंत मतलब स्त्री का यह भाग जहां वो सिंदूर धारण करती है, तो उस भाग का पूजा होता है, उसी को सीमंत कहते हैं। सीमंत मतलब जो स्त्री मांग में सिंदूर धारण करती है। सिंदूर धारण करने के लिए हमारे शास्त्रों में विशेष रूप से विवाह संस्कार में मंत्र पढ़े जाते हैं। जो स्त्री विवाहित हो जाती है तो वह पूर्ण श्रृंगार यानी सोलह श्रृंगार कर सकती है और सोलहवें श्रृंगार में सिंदूर आता है। तो स्त्री को कब श्रृंगार करना चाहिए? जब उसका पति उसके पास हो तब श्रृंगार करना चाहिए। जब पति घर से बाहर हो तो श्रृंगार नहीं करना चाहिए। आजकल उल्टा होता है, ठीक है। गर्भ जो स्त्री विवाहित है उसे अपने पति को प्रसन्न करने के लिए श्रृंगार करना चाहिए, लेकिन स्त्रियां जब पति घर में होती हैं तो जाने दीजिए, तो <laughs> दूसरे अवतार में होती हैं और जब बाहर जाना तो दूसरे अवतार में होती हैं। तो इस कारण से आ, देखा जाता है कि स्त्री पुरुष की जो संबंध हो रहे हैं वो कम हो, कमजोर हो रहे हैं, क्योंकि स्त्रियों को श्रृंगार करना चाहिए एकमात्र पति के लिए। और एक इसमें महत्वपूर्ण ज्ञान या जानकारी जोड़ दूं आपको, जो स्त्री सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठ करके श्रृंगार करती हो, सिंदूर लगाती हो, खूब श्रृंगार करती हो स्नान करके, और अपने पति को दर्शन देती, यानी पति की आंख खुलने से पहले पत्नी उदय उसे अगर श्रृंगार किया हुआ दर्शन देती है तो उसके पति का बिगड़ता काम भी बन जाता है। पर यह भी उल्टा होता है।
इसलिए बिगड़ता काम भी, अरे बनता काम भी। <laughs> तो अब अब इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, आप लोग ऐसा मत सोचिए। वास्तविकता यह है कि स्त्रियां काम बहुत करती हैं, थक जाती हैं, उनका बुद्धि बहुत काम करता है। तो जो स्त्रियां होती हैं ना, उनका दिमाग जो होता है वो पुरुषों के मुकाबले अधिक चलता रहता है। वो ज़्यादा चिंता करती है, ज़्यादा केयरिंग होती है, ज़्यादा आपके बारे में सोचती रहती है। भले हम बैठ के आराम से यहाँ पे एसी का हवा ले रहे हैं, लेकिन पत्नी सोच रही है बेचारा कितना कष्ट कर रहा होगा। तो ये एक स्त्री की भावना होती है जिसमें चिंतन चलता ही रहता है। इतना चिंता यदि वो भगवान की कर ले तो उसको भगवान बहुत जल्दी मिल जाएंगे। और इसलिए स्त्रियों का चिंता जो है ना, वो परिवार को लेकर के, हर एक व्यक्ति को लेकर, यहाँ तक कि वो ये चिंता करती है कि सामने वाला मेरे बारे में क्या सोच रहा है, जिसके बारे में एनीवे उसको मालूम नहीं पड़ने वाला है, लेकिन वो चिंता करती रहती है, वो मेरे बारे में ऐसा सोच रही है, वो मेरे बारे में ऐसा सोच रही है, जिस वजह से उनकी, उनका जो ब्रेन है वो बहुत ज़्यादा थक जाता है और जिस वजह से उन्हें नींद ज़्यादा आती है। चाणक्य पंडित कहते हैं कि स्त्री के मुकाबले, अरे पुरुष के मुकाबले स्त्रियों को अधिक भूख लगता है, अधिक निद्रा होती है और अधिक काम होता है। ऐसा तो सब डबल होता है पुरुष के, पुरुष के मुकाबले स्त्रियों को। पर स्त्रियां ऐसा नहीं है कि एक साथ बहुत खाती हैं, पर उनको बार बार भूख लगता है, इसलिए वो थोड़ा थोड़ा खाती हैं। और स्त्रियों के अंदर जो शारीरिक क्षमता होती है पुरुष के मुकाबले अधिक होता है। वास्तव में उनके शरीर में बल कम होता है, इसलिए उसको अबला नारी कहा जाता है। अबला मतलब जिसमें बल कम हो, लेकिन वास्तव में स्त्रियों में बल बहुत होता है, लेकिन उनकी शारीरिक अवस्था होती है, मासिक धर्म के कारण बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिस वजह से उनका शरीर दुर्बल हो जाता है। और स्त्रियां जो हैं उनका जो काम है वो भी पुरुष के मुकाबले अधिक होता है। इसलिए स्त्रियों को भगवान ने एक सबसे बड़ा गुण दिया हुआ है और वो है धैर्य, पेशेंस, वो बहुत होता है उनमें। और इसी कारण से वे जीत लेती हैं संसार को, जैसे अपने परिवार को, अपने पति को, बच्चों को, सबको कंट्रोल कर पाती, क्योंकि उनमें धैर्य बहुत होता है, पेशेंस होता है। उसके अलावा ये Simantonnayana संस्कार देखिए, इसमें जो पहला फोटो है वो माता जी थोड़ी फॉरेनर हैं, हाँ, लेकिन वो इंडियन स्टाइल में उन्होंने कपड़े पहने हुए श्रृंगार कर रही हैं। तो ये Simantonnayana संस्कार में स्त्रियों को फूल के श्रृंगार किए जाते हैं, फूल मालाओं का श्रृंगार कराया जाता है, यानी उसे वो सुख दिया जाता है जैसे विवाह के समय उसने श्रृंगार किया था, उसी प्रकार वह Simantonnayana के समय भी उसे माँ बनने का अब सुख मिल रहा है और भविष्य में वो माँ बनने वाली है, उसके लिए ये संस्कार कराया जाता है। तो ये संस्कार छठे, सातवें या आठवें महीने में भी होता है, चौथे महीने में भी कर सकते हैं, लेकिन जनरली लोग छठे या सातवें महीने में ये संस्कार कराना ज़्यादा प्रेफरेबल मानते हैं।
तो इसमें दूसरा हमने एक फोटो रखा है जिसमें आप देख सकते हैं पार्क्यूपाइन क्विल है। ये स्याही एक जानवर होता है ना, तो उसके बालों का स्पर्श कराने से उसके अंदर कुछ अंतरिक्ष शक्तियां मिलती हैं जो नकारात्मक ऊर्जाओं से उसकी रक्षा करती हैं। उसका स्पर्श कराया जाता है ऐसे बालों में, यहाँ से यहाँ। तो वो पार्क्यूपाइन क्विल होता है जो हम लोग स्पर्श कराते हैं। और तीसरा आप देख रहे होंगे जो इमेज है वो औदुम्बर यानी अंजीर का एक फल है। वो फल ऐसा होता है जिसमें इतने बीज होते हैं कि बीज सहित ही हम पूरे फल को खाते हैं। अंजीर, ड्राई अंजीर भी आता है, ऐसा पूरा गीला भी आता है। तो ये हम लोग इसको जो Simantonnayana संस्कार है उसमें धारण कराते हैं गर्भवती स्त्री को। तो वो इसके लिए धारण कराते हैं कि जिस प्रकार एक बीज में एक बहुत बड़ा पेड़ छुपा है, उस पेड़ में बहुत सारे फिर से फल आएंगे, फलों में बहुत सारे बीज आएंगे, उसी प्रकार भगवान आपके गर्भ में भी ऐसी शक्ति दे कि वह भी आकर के आगे आगे बच्चों का प्रजनन करता रहे, यानी वो आ, चलता रहे, परंपरा आगे बढ़ती रहे। इसके लिए ये संस्कार होता है। तो इन सभी का स्पर्श कराया जाता है, प्लस उसमें तुलसी, कुशा इत्यादियों का भी शुभ वस्तुओं का स्पर्श करा के सभी जिन जो माताएं जो बच्चों को जन्म दे चुकी हैं, सुहागन स्त्रियां हैं, वो आकर के उसे आशीर्वाद देती हैं, उसके ऊपर जल छिड़कती हैं, अक्षता छोड़ती हैं, जिससे उसे आशीर्वाद देती हैं कि वह बहुत सुंदर बच्चों को जन्म दे। ठीक है, तो ये Simantonnayana संस्कार है। Simantonnayana, उन्नयन का मतलब क्या होता है? ऊपर उठाना। क्यों? क्योंकि यह संस्कार छठे महीने में या सातवें महीने में इसलिए बताया गया है कि जो बच्चे होते हैं उनका बुद्धि, ब्रेन जागरूक हो जाता है छठे महीने में। तो जब उनका बुद्धि जागरूक हो जाता है तो उस समय माता क्या खा रही है, क्या बोल रही है, क्या सोच रही है, उसका पूरा प्रभाव उस पर पड़ता है। तो इसीलिए महाराष्ट्र में और दक्षिण भारत में ऐसी मान्यता है कि जो स्त्री जब उसका Simantonnayana संस्कार हो जाता है, वो यानी उसको गोद भराई कहते हैं, वो जब हो जाता है तो उसको उसकी माँ के घर छोड़ दिया जाता है। यानी वो माँ के घर रहेगी तो आराम से रहेगी, कोई चिंता नहीं है, जो खाना चाहे खाएगी, सोएगी, आराम करेगी, कोई कुछ बोलेगा नहीं उसे। सास के पास रहेगी तो शायद परेशान हो जाएगी। तो <laughs> ऐसी मान्यता है, पर ये निर्भर करता है, ये प्रेम भी है कि लड़की रिलैक्स रहे। और मैंने ऐसा भी देखा महाराष्ट्र में, वो कहते हैं कि वो झगड़ा करते हैं कि वो पहला बच्चा हमारे घर ही होना चाहिए, मतलब वो उसका सब खर्चा हम उठाएंगे। तो ऐसी इतना सुंदर ये रीति है, तो अच्छा है, ये सब पालन होना चाहिए। तो इस प्रकार यह Simantonnayana संस्कार है, ठीक है। और इसमें सभी जो माताएं, जैसे अब आप सभी भक्त जो लोग सुन रहे हैं ऑनलाइन ऑफलाइन जो लोग भी, तो जब भी कहीं Simantonnayana संस्कार हो, यदि आपको कोई इनविटेशन आए तो आप वहाँ पर जब भी जाइएगा तो कुछ वस्तुएं साथ में लेके जाए। जनरली तो लोग इन्वेलप लेके जाते हैं, कुछ पैसे लेके जाते हैं, लेकिन साथ ही आप ये भी लेके जाइए कुछ साड़ी लड़की के लिए, साड़ी, फल, मिठाई, कुछ अनाज, ये सब देना चाहिए। तो ये देने की वृत्ति है और इसके लिए विधि यज्ञ होता है। तो ये सारे संस्कार जो मैं आपको बता रहा हूँ, सभी में ब्राह्मण चाहिए, सभी में आहुति पड़नी चाहिए और सभी में दान होना चाहिए। कोई भी विधि करते हैं तो यज्ञ, पूजन इत्यादि होता है। पर ये सब जो संस्कार हैं, इन संस्कारों को यदि आपके आसपास कोई अच्छे ब्राह्मण भी हो तो आप उनसे कराइए। ऐसा मत सोचिए कि बाहर कोई अच्छे ब्राह्मण है ही नहीं है, आज भी बहुत सारे अच्छे अच्छे ब्राह्मण हैं। पर हाँ, ऑब्वियसली हम iskcon के अच्छे कोई ब्राह्मण हमें मिले तो हम उनके ओर जा, जाने का प्रयत्न करते हैं। पर जितना हो सके आप ब्राह्मणों में भावना रखिए अच्छी, बाकी भगवान आपके लिए अच्छे ब्राह्मण अरेंज करके देंगे। अब ये मत सोचिए कि अगर हमको ये ब्राह्मण नहीं मिले तो हमारा संस्कार कैसे होगा, इसके ऊपर आधारित मत रहिए। कोई भी संस्कार कराने के लिए अगर योग्य ब्राह्मण मिले तो आप उनसे करा सकते हैं। और ये सभी संस्कार करके ब्राह्मण, वैष्णव भोजन, ये सब महत्वपूर्ण है, होने चाहिए। और ये करने से आशीर्वाद मिलता है। और ये सब जो हम क्रिया बता रहे हैं आपको, यही सब बहुत बड़ा विज्ञान है और इसका परिणाम आपको 25 वर्ष के बाद मिलेगा। अगर आज कोई गर्भाधान संस्कार करता है तो उसको 25 वर्ष के बाद उसको वो सुख मिलेगा जिसकी उसने कामना भी नहीं की थी। ये संस्कार उसका परिणाम है। ठीक है, तो यहाँ पर हम रुकते हैं। आप लोगों के कुछ प्रश्न हैं तो हम ले सकते हैं। उसमें यज्ञ होता है और जो पति होता है वो अपने पत्नी के नाभि को स्पर्श करता है और वो जो मैंने मंत्र पढ़ा, ओम पुमांसो महाविष्णु वासुदेवो, ये मंत्र का उच्चारण 3 बार कराते हैं ताकि भगवान आपके गर्भ की रक्षा करें। तो उसके लिए पहले भगवान को आहुति देते हैं और फिर ये विधि करते हैं, फिर बाद में वैष्णव करते हैं।
नाड़ी कुछ गले में अटक गई है या कुछ और रीज़न है या फिर बच्चे ने टॉयलेट किया हुआ है पेट में तो तो
हाँ, ये वैसे भी Jaatkarma संस्कार आ ही रहा है, उसमें डिस्कशन हो गया।
अच्छा उसमें thank.
पर आपने जो बोला वो प्रश्न पूछ रहे तो उसका उत्तर दे देता हूँ कि जनरली अगर जो स्त्रियां और जो पुरुष अच्छा योग्य अपने शरीर को भोजन, आहार, आहार बोलते हैं ना, आहार विहार, वो सब अच्छे से रखते हैं ना, तो ये सारी इशू नहीं होती। रही बात कि जो डॉक्टर होते हैं, ये डॉक्टरों का काम ही है कि इतना करोड़ों रुपया दे करके वो आ, ये करते हैं, पढ़ाई करते हैं, तो उनको अपना पैसा निकालना है, तो उनको भी प्रैक्टिस करके, मतलब जब कमाने का समय आता तो उनकी आयु ऑलरेडी 35 साल 40 वर्ष की हो चुकी होती है, अब उनको पैसा कमाने के लिए मिलता है। तो जनरली वो लोग ये सारे, ये पहले एक, एक प्रकार का स्कैम ही आप बोलिए इसको, कि ये आजकल चालू हो गया है कि आप कहीं नॉर्मल डिलीवरी नहीं होती, पर इसमें केवल डॉक्टर ही गलत है ऐसा बिल्कुल नहीं है।
क्योंकि मैंने बहुत निकटतम से ये सारे चीज़ों को मैं देखता हूँ। इसमें केवल डॉक्टर गलत है हम ऐसा ब्लेम कर ही नहीं सकते, क्योंकि आजकल की जो स्त्रियां हैं वो कोई भी फिजिकल वर्क नहीं करती हैं, बराबर मेहनत नहीं करती हैं, उनका बॉडी स्ट्रेंथ ही अच्छा नहीं होता। तो जो बच्चे के लिए जो अपान वायु आता है पेट में और उसको जो धक्का देना पड़ता है पेट से, उसके लिए बहुत शक्ति चाहिए स्त्री को। तो जो स्त्री रोज मेहनत करती है ना, वो नॉर्मली डिलीवरी दे देती है। लेकिन जो स्त्रियां जो घर में काम भी बहुत कम करती हैं, बहुत सुख सुविधाओं का इच्छा पड़ा हुआ है, तो वो तो डॉक्टर को भी बोलती है कि आप सीजर कर दो, छोड़ दो वो सब, मुझे नहीं चाहिए नॉर्मल डिलीवरी। वो सीधा सामने से बोल देती है मुझे नॉर्मल चाहिए नहीं, आप सीजर कर दो, ख़त्म करो। तो एक तो ये कारण है। दूसरा ये भी है कि डॉक्टर ये भी देखते हैं कि किसी किसी का बॉडी इतना वीक होता है, भले देखने में वो तंदुरुस्त लग रही हो, लेकिन इंटरनल उसका इतना वीक होता है कि अगर वो बच्चे के लिए ज़्यादा प्रयत्न करेगी तो वो प्राण तक छोड़ सकती है, इसके लिए सिजेरियन करना पड़ता है। रही बात कि वो पॉटी कर दिया, गले में वो फंस गया, ये सब ऐसा रेयर केस में होता है, ऐसा हर बार नहीं होता है। और पॉटी कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, बच्चा ऑलरेडी उसमें मल कब से त्याग रहा होता है, ठीक है। और वो जनरली ऐसा मल वगैरह त्याग नहीं करते, वो जो बोलते हैं ना उसने पानी पी लिया तो क्या मुंह क्या उसका सील रहता है क्या माँ के गर्भ में? हाँ, वो सील का ऐसा चीरा मारना पड़ता है हमारे आने के बाद गर्भ से बाहर, ऐसा नहीं है। ये सब इसमें हम बोल सकते हैं कि एक षड्यंत्र है कि डॉक्टर बोलते हैं ऐसा कि अरे पानी पी लिया उससे वो हो गया, ये हो गया। कुछ केसेस में सच में भी होते हैं, कुछ केसेस में झूठ भी होता है, पर अब ना आपके हाथ में ना मेरे हाथ में है, राइट। हम लोग कुछ भी होगा तो हम डॉक्टर के पास ही जाने वाले हैं, तो वो जो आपको बोलेंगे आप उनके हाथ में आप पड़ चुके हो, तो वो आपको जो कहेंगे ये सही है तो सही है, गलत है तो गलत है, आपको मानना पड़ेगा। हाँ, आपको ये पता भी हो कि ये जो डॉक्टर झूठ बोल रहा है, ये बात आपको भी पता चलता ही है। जो व्यक्ति रोज झूठ बोलता है ना, उसको मालूम पड़ता है कि कौन झूठ बोल रहा है। <laughs> तो जो जो ये डॉक्टर हमें जब झूठ बोलता है तो हमको मालूम पड़ता है कि ये झूठ बोल रहा है, लेकिन हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हमने भी बहुत लोगों को चीट किया है, तो इसलिए वो हमको चीट करेगा। Karma's reaction. और रही बात जो डिलीवरी का कि वो गाल ये फंस जाता है, ऐसा सौ में कोई रेयर एकाध केस आता है जिसमें बच्चे का नाल फंस जाता है, ऐसा होता है। पर गर्भ कभी कभी उल्टा हो जाता है, जैसे सिर नीचे रहना चाहिए, पैर ऊपर होना चाहिए, लेकिन कभी कभी पैर आगे आ जाता है, सिर ऊपर हो जाता है, तो उसको भी एक प्रक्रिया है। आ, मायापुर में एक माता जी हैं, वो फॉरेनर हैं और वो प्रसूत कराती है बहुत सारे, आज के टाइम की बात कर रहा हूँ, अभी के टाइम की। वो आज के टाइम में मायापुर में जितने भी बच्चों का जन्म होता है उनको ही बुलाया जाता है, दाई कहा जाता है ना। सात प्रकार की माँ होती है, जिनमें से एक माँ धात्री जो जन्म करवाती है उसको भी माँ कहा जाता है। तो वो माता जी वो कैसे गर्भ को सेट करना है और उसको कैसे गर्भ से बाहर निकालना, ये उसको आता है।
वो फॉरनर है और थोड़ी एजेड हैं, तो उनको बहुत अच्छे से आता है और सारे मायापुर में अधिकतर बच्चे आज उनके हाथ से हो रहे हैं। तो एक भक्त हैं जिन्होंने मुझसे सारी बातें शेयर की थी। तो जो गर्भ के साथ में वो प्लेजेंटा बोलते हैं ना, जो साथ में और एक मांस का एक टुकड़ा भी बाहर आता है गर्भवती स्त्री के, तो पहले तो बच्चे को निकालते हैं, फिर वो भी आ जाता है मांस का, वो उसको निकालना पड़ता है, नहीं निकालेंगे तो वो भी आ, कष्टकारक बनता है। तो उसको क्या करते हैं, प्लेजेंटा बोलते हैं उसको, उसको ले करके खेत में कहीं ऐसे जगह उसको चार फुट जमीन के नीचे गाड़ना, एटलीस्ट दो फीट तो जमीन खोद के उसके अंदर उसको गाड़ के उसके ऊपर पेड़ लगा देना चाहिए, ऐसा नियम बताया। वो प्लेजेंटा किसी के हाथ में नहीं जाना चाहिए, ऐसा है। लेकिन आजकल क्या कहते हैं डॉक्टर उसको कचरे में फेंकते हैं। तो ये सब भी देखिए कितना, ये सब चीज़ें ऐसी हैं कि हमें पता तक नहीं, हमें मालूम भी नहीं। तो ये सब जो चीज़ें होती हैं ना, ये सब हमें जानकारी न होने के कारण ये सब चीज़ें हमारे साथ हो रही हैं और हम उसके ऊपर सोचते भी नहीं, क्योंकि हम एनीवे कुछ करने वाले भी नहीं और हमें कुछ करना भी नहीं है, राइट? क्योंकि हम लोग बस यही सोचते हैं कि बस पैसा दे दो बात खत्म। ये जो आज मेंटालिटी आ गई है ना पैसे दे के काम खत्म करने की, इससे जीवन में ना जो दया है, करुणा है, प्रेम है, ये सब नष्ट होते जाएगा और हो ही रहा है। आप देखिए घर में पूजा हो तो पूजा के लिए लोग तैयारी करते हैं, विवाह हो तो तैयारी करते हैं। अभी सबको ऑर्डर दे दिया जाता है, अरे पंडित जी आप सब सामान लेके आना, अरे डेकोरेटर तुम सब हॉल देख लेना। एक आदमी को रखते हैं वो होस्ट करता है, होस्टिंग करता है, वो, वो भी पेड होता है, आइए सर, बैठिए सर, खाइए सर, ये बोलने के लिए एक आदमी रहता है। मतलब कोई प्रेम वाला भावना नहीं। और वो आएंगे, अरे कैसे हो, अच्छे हो ना, चलो एक फोटो खींच लेते, बस इतना ही। तो वो जो सर्विंग का आदत है कि स्वयं अपने हाथ से पका के खिलाना, उसमें जो करुणा प्रेम रहती है वो नहीं रह गई। ये सब कारण है क्योंकि बस पैसा दे दो बात खत्म हो गया। तो इसलिए आजकल जो डॉक्टर्स वगैरह हमें मिल रहे हैं वो भी पैकेज बना के रखे हैं। दिल्ली में हमें एक वक्त बता रहे थे कि पैकेज बना हुआ है प्रभु जी, यहाँ तो आपको नॉर्मल डिलीवरी चाहिए तो दो लाख रुपया है, सिजेरियन चाहिए तो डेढ़ लाख रुपया है। <laughs> आप सोचिए नॉर्मल डिलीवरी के लिए ज़्यादा पैसा मांग रहे हैं, सिजेरियन के लिए कम पैसे मांग रहे हैं। क्योंकि और कुछ लोगों को ये बात मालूम भी रहता है कि सिजेरियन करेंगे तो वो डॉक्टर को बोलते हैं कि हम आपको सिजेरियन वाला ही फीस दे देंगे, पर आप नॉर्मल डिलीवरी कराइए। तो कुछ डॉक्टर ऐसे भी हैं जो कर देते हैं, और कुछ अगर योग्य हमारे जैसे भक्त भी हैं जो डॉक्टर हैं, वो लोग भी प्रयत्न करते हैं कि नॉर्मल डिलीवरी हो जाए, लेकिन वो भी परिस्थिति अनुसार लोगों की डिलीवरी उस बेस पे करते हैं। पर जो भी हो, ये फिफ्टी फिफ्टी है, पूरा नहीं है। नॉर्मल डिलीवरी केवल एक साइड में नहीं है, दोनों साइड में होना चाहिए। डॉक्टर भी अच्छा मिले और स्त्री का शरीर भी योग्य हो।
Thank you, thank you.
Thank you. नहीं, वो इस टॉपिक में आने ही वाला है, पर इसलिए मैंने वो अपना डिस्कशन ही कर लिया। ठीक है, और कोई प्रश्न?
प्रभु जी मेरा क्वेश्चन ये था कि लाइक जब वुमेन्स सीजरिंग कराते हैं तो I think to और थ्री किड्स जब हो जाते हैं तो उनको प्रॉब्लम होता है आई थिंक फोर्थ किड आने में, मतलब फिर because ये रिसेंटली केस मेरी भाभी का ही था, मतलब क्योंकि उनका सीजरिंग ही किया है, मतलब नॉर्मल डिलीवरी नहीं हुई है, तो I think इसमें कुछ प्रॉब्लम होता है अगर तो उनको थर्ड या फोर्थ किड चाहिए होता है तो ऐसा मतलब as compare to normal delivery.
हम्म, हम्म, हम्म। अगर, अगर पहला बच्चा सिजेरियन से हुआ है तो दूसरा भी सिजेरियन से ही होता है, जनरली होता है, 99.99% होता ही है। लेकिन अगर पहला डिलीवरी नॉर्मल हुआ है तो दूसरे का चांस है कि नॉर्मल ही हो, लेकिन नहीं हुआ तो सिजेरियन भी हो सकता है। लेकिन कोई बच्चे, कोई स्त्री यदि अपनी आयु से ज़्यादा हो गई हो, यानी अगर वो 30-35 वर्ष के अबव चली गई है और उसने ऑलरेडी 2-3 बच्चों को जन्म पहले दे दिया है, उसके बाद भी अगर वो बच्चे को जन्म देगी तो उसको बहुत कठिनाई का सामना करना पड़ेगा। क्योंकि स्त्री का जो शरीर होता है ना, एक बच्चे को जन्म देने में उसका पूरे शरीर का सारा शक्ति चला जाता है और उसको रिकवरी करने के लिए कम से कम 6 महीना लगता है। फिर जब तक वो सेट होता है उसका पूरा बॉडी नॉर्मल होने में 8-9 महीने लग जाते हैं। उसके बाद में वो नॉर्मल अपना लाइफ जब तक जिएगी, फिर उसको अगर कंसीव किया उसने 2 साल के बाद में, तो फिर से उसका पूरा बॉडी स्ट्रेंथ ले लेगा। तो दूसरी बार, जैसे पहली बार जो स्त्री गर्भ आ, मतलब जब डिलीवरी हो जाता है तो वो लोग वापस से अपने आप को फिर से मेंटेन करते हैं, बॉडी फूक जाता है, फिर उसको धीरे धीरे डाइटिंग करके एक्सरसाइज करके कम कर लेती हैं। लेकिन जब दूसरा बच्चा होता है ना तो ये सब नहीं कर पाती हैं, उनका शरीर फिर फैल जाता है, तो उसको कंट्रोल में करना उनके लिए उनकी बस की बात नहीं है। फिर अगर ये दूसरे में भी कर लिया, मान लीजिए कोई महान स्त्री होगी कर भी ली, तो तीसरे में और चौथे में तो भूल जाओ उसका शरीर, वो एकदम लगभग उसका शरीर काम करने से खत्म हो चुका होता है। इसलिए स्त्रियों को चाहिए कि अगर उनका विवाह कम एज में होगा, ये सारा मैटर because of विवाह संस्कार, इसलिए ये एक्चुअली हम लोग तो गर्भ से संस्कार स्टार्ट करते हैं, पर हमारा जो सत्क्रिय सार दीपिका नामक ग्रंथ लिखा है उसमें विवाह संस्कार से स्टार्ट हुआ है। ये पहले विवाह संस्कार के बारे में बताया, बाद में गर्भाधान ये सब के बारे में बताया, पर हम लोग चूंकि उसको आगे लेना चाहते हैं इसके लिए हमने उसको बाद में रखा है। नहीं तो चेंज your job <laughs> पहला बात तो ये है। दूसरा है, देखिए आवश्यकताएं आजकल ऐसी बन चुकी हैं हमारी कि ऑब्वियसली ये सब कहना इतना सरल नहीं है कि कोई इजीली जॉब छोड़ दे, इजीली अपना लाइफ चेंज कर दे, इतना आसान नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कार्य होते हैं, बहुत सारे धन की आवश्यकता है, हर चीज़ का प्राइस बढ़ चुका है, तो किसी के लिए भी एक नॉर्मल लाइफ निकालना निकालने के लिए बहुत जॉब करना पड़ता है, किसी को डबल ड्यूटी करनी पड़ती है। पर मैं इतना कहूँगा कि अगर आप चाहते हैं कि आपको अच्छी संतान हो तो उसके लिए आप थोड़ा बहुत बच्चे के लिए कंप्रोमाइज़ करने से अच्छा है जॉब को कंप्रोमाइज़ करो या अपनी आवश्यकताओं को कंप्रोमाइज़ कर लो, क्योंकि आज के समय आप उसको सहन कर लोगे। जब बच्चे वो बड़े होंगे तो एनी भी आपको जॉब करेंगे, आप लोग कुछ ना कुछ करेंगे, धन कमाएंगे, तो बच्चे वैसे भी पल लेंगे। लेकिन अभी उसकी चेतना, उसकी मानसिकता के लिए ये सब कार्य बात बता रहे हैं। अगर आपने इसमें ही कंप्रोमाइज़ करना चालू कर दिया तो आगे तो उसकी भविष्य से हम कोई अपेक्षा ही नहीं कर सकते। इसके लिए उनको चाहिए कि वे लोग जितना हो सके संभालें।
कभी कभी इट्स फाइन, एक आध बार चलेगा, दो बार चलेगा, लेकिन अगर रोज का ही वो रूटीन है तो रूटीन को बदलना चाहिए या उसके लिए विचार करने योग्य है। और उसके ऊपर ये सोचना कि नहीं हम चला लेंगे, तो मैंने वही कहा कि अगर आप सस्ता चाहते हो तो ये आपका चॉइस है। हम आपको बता रहे हैं कि आपको डायमंड कैसे मिले, पर अगर आप अमेरिकन डायमंड की इच्छा कर रहे हैं तो ये आपका चॉइस है, ठीक है। और कोई?
14, 15, 16, but there also child, uh, the children, one or two used to pass away because medical facilities were not, not there.
हाँ हाँ हाँ,
So, uh, obviously, ये ज़माने में I think either our shamata has gone down and like <laughs> with one on one or two only people say it's very difficult. So where they, matlab, as you said in the morning session that they were eating grains, uh, growing close to their house or vegetables which are fresh.
नहीं ये yes, हाँ,
That could be the reason, or total, or we are living in a polluted el- environment.
atmosphere, environment.
That could be the
Yes माता जी, धन्यवाद। तो माता जी का प्रश्न है कि पहले लोग 10-12 बच्चे होते थे, लेकिन आजकल तो एक दो ही बहुत हो जाए, <laughs> यही बहुत है। तो वास्तव में ये बात सत्य है, क्योंकि कारण ये है कि आपके हमारी जो सोसाइटी जिस ओर जा रही है ना, वो बहुत दयनीय अवस्था में जा रही है। इसके लिए श्री प्रभुपाद जी ने पाश्चात्य देश में प्रचार किया कि उनको हमारी सभ्यता सिखाई, पर बात यह है कि हम अपनी सभ्यता सिखाने के बावजूद भी हम उनकी सभ्यता ही सीख रहे हैं। भले हम भक्ति में आ गए, लेकिन आज भी हम उनकी सभ्यता को ही पालन करने का प्रयत्न करते हैं। भले ही मैं इस सब की बात नहीं कर रहा हूँ, हमारे iskcon में भी इतना भी नहीं है, लेकिन 2% 5% ऐसे लोग आ रहे हैं आजकल जो पाश्चात्य संस्कृति को भक्ति के आधार पे जोड़ रहे हैं। मतलब वे भक्ति तो कर रहे हैं, लेकिन वो पाश्चात्य देश में जैसे भक्त लोग करते हैं वैसा करने का प्रयत्न कर रहे हैं। तो ऐसा मत कीजिए, क्योंकि प्रभुपाद जी ने उनको सिखाया कि जमीन पे बैठ के कैसे भोजन लेना चाहिए। प्रभुपाद जी ने माताओं को साड़ी पहनना सिखाया, प्रभुपाद जी ने पुरुषों को धोती पहनना सिखाया। अरे आज हमारी संस्कृति में तो धोती पहनना वर्षों से पालन हो रहा है, लेकिन फॉरेनर ये धोती पहन रही है, बहुत बड़ी बात है हमारे लिए। तो हमें उनको देख के ये सोचना चाहिए कि देखो ये हमारी संस्कृति पालन कर रहे हैं। वैसे ही जैसे अब हमें जॉब करना है, ये सब करना है, ये सब कल्चर जो आया है ये उनकी ओर से आया। हमारे यहाँ स्त्रियाँ जॉब नहीं करती थी। अगेन उसमें बात आ जाएगा कि नहीं आजकल पुरुष ऐसे हैं, स्त्रियाँ ऐसी है, ये सब बातों को आप साइड रखिए। मैं बात कर रहा हूँ कि यदि स्त्री अपना 100% घर पे काम करे तो पुरुष जो है वो धन कमाए तो घर चल जाएगा, कम खर्च में भी घर चल सकता है। आज की भी अवस्था में आपको बताऊं, भारत की ऐसी परिस्थिति है कि आज भी लोग 200 रुपया महीने 200 रुपये में पूरा महीने का घर खर्च चला रहे हैं। मतलब मेरे लिए शॉकिंग था जब मैंने सुना, लेकिन ये बात भी सत्य है कहीं ना कहीं कि आज भी लोग 500, 1000, 5000, 2000, 3000 में पूरे महीने भर का खर्च चला रहे हैं आज भी। चलो 200 रुपया तो बहुत छोटी बात है, 5000 भी अगर आप कोई महीने का खर्च चला रहे हैं तो कितनी बड़ी बात है ये, लेकिन चला रहे हैं लोग। तो कहने का मतलब है कि हमारे ऊपर निर्भर करता है कि हम कैसे रहें और कैसे अपने सोसाइटी को दें। जैसे मैंने स्टार्टिंग में ही बताया कि माँ महान होगी ना तो बच्चा महान होगा। अभी आप ये भी ध्यान रखिए, जो गुण पिता में होगा वो बेटी में आता है, जो गुण बेटी में है वो उसके बेटे में आता है। अब समझ रहे हैं सीक्वेंस? पिता का गुण बेटी में जाएगा, बेटी का गुण बेटे में जाएगा। अगेन बेटे को बेटी होगी तो उसका गुण उसमें जाएगा। इसलिए हमारे यहाँ उत्तर भारत में जो लड़की लड़के का जब विवाह होने जाता है ना, तो लड़की लड़की वाले लड़के को देखने जाते हैं गांव में, तो उसको सवाल, उसको प्रश्न पूछते हैं, तुम्हारा ननिहाल कहाँ है, कि तुम्हारी माँ किस गांव की है। तो वो बताता है कि मेरा ये गांव है। तो वो गांव वाले गांव का एक एक टेस्ट जानते हैं, ये गांव का ये है, ये गांव का ये, ये गांव के लोग नम्र हैं, ये गांव के लोग झगड़े वाले हैं, ऐसा वो सबका टेस्ट होता है। तो वो लोग वो नाम सुन के पता लगा लेते हैं कि ये कौन से गुण का लड़का होगा, उसी आधार पे अपनी बेटी देते हैं, अन्यथा नहीं देते। ये सोचिए, विज्ञान है ये पूरा हमारे यहाँ आज भी चलता है। तो ये कहाँ से आ रहा है? क्योंकि जो स्त्रियां हैं उनका स्वभाव बहुत महत्वपूर्ण है। जो अंग महाराज की अभी हमने बात की थी ना कि वेन जो ऐसा जन्म लिया था, क्यों लिया था, उसमें एक कारण ये भी है कि जो वेन की माँ थी उसके पिता मृत्यु हैं, वो मृत्यु की बेटी है, तो मृत्यु क्या है? क्रूर है। तो उसका बेटा का, उसका जो पुत्र होगा वो कौन होगा? क्रूरता आएगा उससे। तो ये सब कितना हिडन लाइन होता है अंदर, हमें पता तक नहीं होता। तो ये सब जो हमारी चेतना है उनके ऊपर ये सभी कार्य करते हैं। इसलिए जन्म देने के लिए स्त्री पुरुष का योग्यता के आधार पे जितना जल्दी विवाह हो जाए उतना अच्छा है। तो लेट होगा तो उनके बच्चे ऐसे ही कम बच्चे जन्म लेंगे, उनकी बुद्धि वैसे ही रहेगी और एक आध दो बच्चे को जन्म दे पाएंगे और फिर टिक नहीं पाएंगे लॉन्ग टाइम। जैसे पहले भी होता था कि दस दस बारह बारह बच्चे होते थे, लेकिन उनमें से जो ज़्यादातर जीवित रहते थे वो ज़्यादा बच्चे नहीं जीवित रहते थे। अगर दस बच्चे हुए हैं तो तीन चार बच्चे तो ऐसे ही मर जाते थे कम आयु में ही, और चार पांच बच्चे ही जो लॉन्ग लाइफ जी पाते हैं। तो अभी के युग में आप देखेंगे कि भले एक दो बच्चे हो रहे हैं लेकिन वो लॉन्ग जर्नी कर रहे हैं, एटलीस्ट वो सिक्सटी सेवेंटी ईयर्स तो जी लेते हैं, फिफ्टी सिक्सटी, मुंबई में तो आप फिफ्टी फाइव सिक्सटी तो एटलीस्ट पहुँच ही जाते हैं, और अब गाँव में है तो अस्सी पचासी तक तो चले ही जा रहे हैं आज के युग में। तो ये अच्छी बात है, लेकिन विवाह यदि जल्दी हो तो उनकी क्षमता अच्छी रहेगी, जिस वजह से बच्चे जो हैं वो योग्य होंगे। ठीक है, और कोई प्रश्न किसी का?
चलो हमें आगे बढ़ना है, बहुत सारी बातें हैं अभी तो आधा भी नहीं पहुंचे हम। ठीक है, तो Jaatkarma संस्कार के विषय में हमने आपको शॉर्ट में बता देते हैं, इसमें कोई ज़्यादा बड़ा चीज़ नहीं है। Jaatkarma के समय जब बच्चा माँ के गर्भ से बाहर आता है तो उसे शहद और घी असमान मात्रा में चटाया जाता है। यानी दो बूंद घी है तो चार बूंद शहद, चार बूंद घी है तो दो बूंद शहद, असमान मात्रा में शहद और घी का मिश्रण करके स्वर्ण से बालक को चटाया जाता है। इसी को Jaatkarma संस्कार कहते हैं। तो जब बच्चे का जन्म होता है उसी समय उसके माँ के हृदय से जो नाल जुड़ा होता है वो उसके नाभि, बच्चे के नाभि से जुड़ा होता है, तो उसको काटने से पहले ये संस्कार होता है। अब ये वैदिकता की बात बता रहा हूं आपको, एटलीस्ट मालूम हो कि होता क्या है Jaatkarma. तो आज के प्रैक्टिकल बातें मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले ये समझ लीजिए। Jaatkarma मतलब जब बच्चा माँ के गर्भ से बाहर निकलता है, जैसे ही उसके पिता को ये न्यूज मिलता है कि आपको बच्चा हुआ, लड़का हुआ है, लड़की हुई है, तो तुरंत जाके वो पहले क्या काम करता है, हॉस्पिटल भागता है या जहां जन्म हुआ वहां भागता है? नहीं, पहले नहाने के लिए जाता है। जैसे ही सुना तो पहले जाएगा, क्या काम करेगा, स्नान करेगा। और स्नान करके आने के बाद वो सबसे पहले आ करके वो शहद और घी का मिश्रण करके मंत्र पढ़ेगा, और मंत्र पढ़ के जिह्वा से, अरे उसके जिह्वा में बालक के ओम लिखना या चटाना स्वर्ण से, जिसमें शहद और घी असमान मात्रा में मिश्रण होता है, उसका मिक्सचर करके उसको चटाया जाता है। तो इसको कुछ लोग स्वर्ण प्राशन भी कहते हैं, और इसको मेध जनन क्रिया भी कहते हैं, और इसको Jaatkarma संस्कार भी कहते हैं। उस तो जब बच्चे का जन्म हो जाता है तो दस दिन का सूतक लग जाता है। सूतक मतलब होता है अशुद्धिकरण। जन्म और मृत्यु के समय सूतक या शुद्धक बोलते हैं जो लगता है हर स्त्री पुरुष को। तो उसके घर पे यदि जन्म होने, अभी बच्चे का जब तक नाल नहीं काटा गया है ना, तब तक सूतक नहीं लगता है। जब बच्चे का जन्म हुआ उसका नाल नहीं काटा जाता तब तक सूतक नहीं लगता। जब नाल काट दिया जाता है, यानी जब बच्चे का नाल छेदन हो जाता है, तभी सूतक लगता है। तो यह जो सूतक है वो नाल छेदन के उपरांत है। तो पिता को यह करना चाहिए कि स्नान करना चाहिए, शहद और घी ला करके बालक को चटाना चाहिए, और उसी समय गाय और ब्राह्मण को मन से कुछ संकल्प करके दस दिन के बाद दान करना चाहिए, क्योंकि इमीडिएट तो आप कर नहीं सकते, अगर कर दिए तो बहुत अच्छा है, लेकिन नाल कटने से पहले दान करना चाहिए। यदि सूतक लग गया तो दान नहीं कर सकते, क्योंकि सूतक काल में दान नहीं होता है। अगर आपने सूतक काल में दान किया तो उसका कोई फल नहीं मिलेगा। इसलिए जब बच्चे का जन्म हो गया और नाल छेदन हो गया, नाल काट दिया, तो फिर दान नहीं करना चाहिए अगले दस दिन तक। दस दिन तक और क्या नियम पालन करने चाहिए?
आप मंदिर नहीं जा सकते, भगवान को भोग नहीं लगा सकते, मंदिर की पूजा नहीं कर सकते। प्रभु जी ये क्या बोल रहे हैं आप? यस, ये शास्त्र में लिखा है कि जब आपके घर में सूतक लगता हो, किसी का जन्म हो जाए, मृत्यु हो जाए, तो वहां पर आप भगवान की सेवा नहीं कर सकते। सूतक को ऐसे समझ लीजिए जैसे आप सुबह जब सो करके उठते हैं और अभी आपने स्नान नहीं किया है तो आप कैसे अशुद्ध माने जाते हैं, उसी प्रकार सूतक काल में भी आप अशुद्ध माने जाते हैं। इसलिए सूतक काल में भगवान की सेवा नहीं होती है। लेकिन उस समय क्या करना चाहिए, आप नाम जप कीजिए, मन से भगवान की आरती कीजिए, मन से भगवान को भोग लगा के भोग ग्रहण कर सकते हैं। कोई ये कह सकता है कि भाई हमारे घर में बाई आती है तो बना सकती है क्या? नहीं, क्योंकि वो बाई भी आपके घर में आती है और आपके घर में सब उस समय के लिए अशुद्ध रहता है, तो इसके लिए हर चीज़ कंटामिनेट होता है। तो इसके लिए आप किसी भी वस्तु को प्रयोग करेंगे वो अशुद्ध ही रहेगा। हाँ, कोई बाहर से भक्त आए और वो अपने घर से भगवान के लिए भोग लगा के आपके घर के भगवान की विग्रह की सेवा कर दे, वो अलग बात है। ठीक है, इस विषय पे हम ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे। और दान बहुत महत्वपूर्ण है। जब भी बालक का जन्म हो कृपया दान करें। और दान मतलब सौ पाँच सौ रुपए की बात नहीं कर रहा हूँ, अच्छा अमाउंट, लेकिन यथाशक्ति व्यवहारिक द्रव्य दान ना, यथाशक्ति आपकी कैपेसिटी अनुसार आप गाय को ब्राह्मण को दान कीजिए। ब्राह्मण मतलब हमारे मंदिरों में वैष्णव लोग हैं, तो आप जिसके साथ आपका अच्छा संबंध है उनको आप दान कर सकते हैं। मतलब वो ब्रह्मचारी हो, अगेन वो रिनाउंस होने चाहिए, उनको दान करना चाहिए। जो ऑलरेडी अर्निंग कर रहे हैं उनको दान नहीं किया जाता, जो नहीं अर्निंग करते उनको दान किया जाता है। इसलिए साधु संतों को, ब्राह्मणों को दान करने का विधान बताया गया है। ठीक है, ओके। इससे कोई रिलेटेड प्रश्न है तो पूछ सकते हैं। हाँ, यस, सॉरी मैंने बता नहीं पाया। तो एम्बिलिकल कॉर्ड जो होता है उसको काटने से पहले शहद और घी चटा करके मंत्र बोल करके उसी समय गाय ब्राह्मण को दान करना चाहिए। लेकिन अगर इनकेस वो सब नहीं हो सका, क्योंकि आजकल तो क्या होता है हॉस्पिटल में बच्चों का जन्म होता है, तो जब भी आपको बच्चा हाथ में मिले उस समय आप शहद घी एक अलग अलग डिब्बी में रखिए कांच के, और उसमें से उसको एक चांदी का एक छोटा कटोरी रख लीजिए और चम्मच रख लीजिए या सोने की अंगूठी रख लीजिए साथ में, वो सब उसी समय मिक्स करके उसको चटा सकते हैं। अगर मान लीजिए आप हॉस्पिटल में ये काम नहीं भी कर सकते तो जब बच्चा घर में आएगा तब आप ये संस्कार करा लीजिए, चलेगा। और इसके साथ साथ जब बच्चा प्रसूत करके हो गया, Jaatkarma संस्कार करके हो गया, तो पहली बार यदि लड़का है तो माँ का दाहिना स्तन पीता है, लड़की है तो पहली बार बायां स्तन पीती है, बाद में चलता है आगे पीछे, लेकिन पहला राइट लड़के के लिए, लड़की के लिए लेफ्ट। बताया ना मैंने पहले ही बताया, लड़के के लिए राइट, लड़की के लिए लेफ्ट, तो ऐसा है।
हाँ, जितने भी आप ब्लड रिलेटिव हैं सभी को लगेगा। घर में जैसे मान लीजिए आपके पिताजी के चार भाई हैं और मान लीजिए उनके सबसे छोटे भाई को लड़का हुआ है और आप तो भाई भक्ति में हैं सालों से, तो आप बोलोगे उनके यहाँ सूतक लगा, लेकिन वो तो उड़ीसा में रह रहे हैं, लेकिन हम तो यहाँ रह रहे हैं, तो हमको सूतक लगेगा क्या? वो ऐसा टच करने से नहीं लगता है, वो ऐसा आध्यात्मिक रूप से भगवान ने अरेंजमेंट किया कि लगता है सूतक, ऐसा है। No no, chanting, chanting you can do, chanting, book readings, all is okay, उसमें कोई रोक नहीं है। harinaam छोड़ने के लिए कोई विधान नहीं है, <laughs> पकड़ने के सारे विधान <laughs> इसलिए don't think. ठीक है, और कोई प्रश्न? ठीक है, आगे बढ़े, हम आगे आगे चलते हैं काफी। देखिए, ये सत्क्रिय सार दीपिका जो ग्रंथ है ये हम आपको शेयर कर देंगे, उसमें सारे मंत्र लिखे हुए हैं, वो सब आपको मिल जाएंगे। आप लोग चिंता मत कीजिए कि मैं जो जो मंत्र बता रहा हूँ अब ये कहाँ ढूंढने जाए। आप हमारे पास आए हैं, समय निकाल के आए हैं, तो आपको हम पूरा पूरा सहयोग देंगे। तो आपको वैसे तो आप हमारे जो कोऑर्डिनेटर लोग हैं आप उनसे संपर्क कर सकते हैं, लेकिन ये बुक इंटरनेट पे इजीली उपलब्ध है, सत्क्रिय सार दीपिका। ये आप, मैंने आपको पहले स्टार्टिंग में भी ये पीपीटी में दिखाया था, बस वो आप टाइप कीजिए, आपको ऑटोमेटिक उसका पीडीएफ मिल जाएगा। सत्क्रिय सार दीपिका, उसमें इंग्लिश में है, लेकिन हमारे मायापुर का ही है वो बुक, तो आप उसको रेफर कर सकते हैं। ओके, आगे बढ़ें। अब आता है Naamkaran Samskar. देखिए, भगवान का भी Naamkaran Samskar हुआ है, राम का हुआ है, कृष्ण का हुआ है। ऐसा नहीं है कि उनके लिए कोई यज्ञ नहीं हुआ, विधि नहीं हुआ, महाराज ने नाम दे दिया तो नामकरण हो गया, महाराज ने अन्न खिला दिया तो अन्नप्राशन हो गया। नहीं, ऐसा नहीं है। इससे जागरूक होइए। हमारे iskcon में ये प्रचार बहुत सालों से चला रहा है। उसका एक कारण है कि हमारे पास ऐसे ब्राह्मण नहीं थे जो ये सब विधि कराएं और इसके बारे में कोई जानकारी दे। पर ये सारे संस्कार गोपाल भट्ट गोस्वामी ने लिखा है और उसमें मंत्र लिखा है, और ये भी लिखा है कि अग्नि में आहुति देनी है, और ये भी लिखा है कि ब्राह्मण को दक्षिणा देनी चाहिए। इसका उद्देश्य क्या है? क्योंकि अगर आपके सोसाइटी में कोई विधि विधान करने वाला व्यक्ति नहीं है तो आप ये सब सोच सकते हैं, लेकिन हमारे सोसाइटी में अगर ऐसे व्यक्ति हैं तो हमें पहले वो चीज़ को प्रेफर देना चाहिए। जैसे उदाहरण के रूप में मैं ये सब चीज़ें क्यों बता रहा हूँ कि इसमें बहुत मिसकंसेप्शन चल रहा है हमारे यहाँ पे लोगों में कि नहीं, हमने महाराज जी से नाम ले लिया तो नामकरण हो गया ना, क्या करने की आवश्यकता है, कहाँ प्रभुपाद जी ने बोला यज्ञ करने के लिए। अरे भगवान के लिए गर्गाचार्य ऋषि आए थे, श्री राम जी के लिए वशिष्ठ ऋषि आए थे, सबका नामकरण हुआ है। प्रभुपाद जी का नामकरण हुआ है, तो किसका नामकरण नहीं हुआ, किसका संस्कार नहीं हुआ है, किसके लिए ब्राह्मण नहीं है? तो हम ऐसा कैसे सोच सकते हैं कि हमको ब्राह्मण की आवश्यकता नहीं है? पहला बात। दूसरा, आप देखिए, पहले प्रभुपाद जी मंदिरों की स्थापना उस समय कोई मंत्र पढ़ करके और प्राण प्रतिष्ठा इत्यादि विधि नहीं हुआ करती थी। केवल वो भगवान को हाथ जोड़ते थे प्रभुपाद जी कि हे भगवान आप यहाँ आ जाइए, हम आपकी सेवा करेंगे। इवन राधा रास बिहारी भी ऐसे ही आए हैं। बहुत सारे मंदिर जो विदेशों में है उनकी कोई प्राण प्रतिष्ठा नहीं हुई है, लेकिन वहाँ भगवान हैं। लेकिन आज के समय जितने भी हमारे गुरु महाराज हैं, स्वामी हैं, वे सभी मंत्रवत विधि करवाते हैं। वे ये नहीं बोलते कि चलो हमने भी प्रार्थना कर लिया भगवान आ जाएंगे, जबकि वे स्वयं शुद्ध भक्त हैं, वे चाहें तो भगवान क्यों नहीं आएंगे, लेकिन फिर भी वे बोलते हैं कि नहीं, मंत्रवत विधि करना आवश्यक है, क्योंकि वे लोग भी जानते हैं कि इसका महत्व क्या है। तो जो हमारे गुरु महाराज लोग हैं वो हर एक कार्य विधिवत करते हैं, तो हमें भी जो संस्कार कराना है वो मंत्रवत करना है, और मंत्र करने के लिए हमें भी मंत्र के साथ उच्चारण करके विधि करानी चाहिए। इसके लिए ये जो मंत्र की विधि है इसको ध्यानपूर्वक करवाना चाहिए। तो नामकरण संस्कार ये शुद्धिकरण का विषय है, तो इसके बारे में मैं पहले एक्सप्लेन करता हूँ नामकरण संस्कार होता कैसे है। जब बच्चे का जन्म होता है उस दिन से दसवें दिन, ग्यारहवें दिन या बारहवें दिन, वैसे तो ग्यारह और बारह अच्छा माना जाता है, उस दिन आप नामकरण संस्कार करवा लीजिए। जैसे ही बच्चे का जन्म होगा दसवें दिन पे, हाँ क्षमा कीजिए, जिस दिन जन्म होगा उस दिन से बारहवें दिन पे नामकरण संस्कार होता है। उसको महाराष्ट्र में बारसा या उत्तर भारत में बरही या ऐसे ऐसे शब्दों का प्रयोग करते हैं, पर उसका अर्थ होता है बारहवें दिन पे नामकरण संस्कार करना। ठीक है। जब बालक का जन्म होता है उसी समय आकाश के बारह भाग होते हैं, जिसको हम एस्ट्रोलॉजी चार्ट कहते हैं, ज्योतिष है ना, ज्योतिष का आपने वो देखा होगा। तो उसमें जो बच्चे, जो बालक का जन्म हुआ है तो चंद्रमा जिस राशि के साथ संबंध बनाता है, चंद्रमा हर दो दिन में एक राशि बदल देता है। टोटल बारह राशियां होती हैं। ये एंड में मैं आपको पूरा ज्योतिष शास्त्र भी समझा दूंगा थोड़ा सा, आप थोड़े बहुत ज्योतिषी हो जाएंगे और गारंटी के साथ। तो जो चंद्रमा जिस राशि के साथ अपना संबंध बनाता है उसी को उसका जन्म राशि कहते हैं। जैसे बारह राशि में से चंद्रमा मान लीजिए वृश्चिक राशि में है, तो वृश्चिक राशि में जब वो रहता है चंद्रमा, तो उस बालक का वही जन्म राशि माना जाता है। तो उसी राशि में तीन तीन नक्षत्र होते हैं, एक नक्षत्र के चार पैर होते हैं, यानी चार चरण होते हैं। उस एक चरण के नीचे एक शब्द लिखा होता है, उसी शब्द को उस बच्चे का नाम दिया जाता है, जिसको हम लोग जन्म नाम कहते हैं। तो नाम कई प्रकार से दिए जा सकते हैं।
सबसे पहले है नक्षत्रों के नाम के आधार पे नाम दिया जा सकता है। दूसरा है राशि के आधार पे नाम दिया जा सकता है। तीसरा है महीने के नाम के आधार पे भी बच्चे का नामकरण किया जा सकता है। चौथा है कि बच्चे को गुणवाचक नाम देना चाहिए कि उसके अंदर धनीलाल, मनीलाल ऐसे नाम होते हैं ना, ऐसा गुणवाचक नाम दिया जा सकता है। शौर्य, ऐसा ऐसा सब नाम दिया जाता है, ये गुणवाचक नाम है। उसके अलावा है बच्चे को सबसे ज़्यादा नाम गुरु के द्वारा, पिता के द्वारा या घर के जो सबसे वृद्ध और बड़े व्यक्ति हैं उनके द्वारा नामकरण हो सकता है। तो नाम देने की पद्धति कई प्रकार के, लेकिन इन सब में सबसे महत्वपूर्ण है गुरु, फिर आता है पिता, फिर आता है ब्राह्मण। यदि पिता को लग रहा है कि भाई हमारे गुरु नहीं है तो हम किसी योग्य ब्राह्मण से पूछ सकते हैं और उनके द्वारा जो नाम मिल जाए वो नामकरण हम कर देंगे, तो ऐसा भी चलेगा। लेकिन राशि से युक्त नाम हो तो ज़्यादा उत्तम माना जाता है। पहले के समय ऐसा था कि राशि वाला नाम छुपा के रखा जाता था और एक व्यवहारिक नाम दिया जाता था। उसका कारण यह है कि कोई ज्योतिषी होगा तो वो आपका नाम सुन के पता लगा लेगा कि आपका जन्म कब, कहाँ, कितने बजे हुआ है, केवल नाम सुन के। आज भी हमारे iskcon में ऐसे एक भक्त हैं, मथुरा देव प्रभु, तो वो ये सुन के बता देते हैं कि आपका जन्म कब, कहाँ हुआ है। थोड़ा समय लगता है लेकिन बता देते हैं फटाफट बिना देखे। तो ऐसे ज्योतिषी हुआ करते थे जो नाम सुन के पता लगा लेते थे कि आपका जन्म कब, कहाँ, कैसे हुआ है। इसके लिए वो राशि वाला नाम छुपा के रखा जाता था और एक अलग नाम, व्यवहारिक नाम दिया जाता है। आज के युग में इसकी आवश्यकता इसलिए नहीं है क्योंकि वैसे तो आपको ज्योतिषी को पूरा कुंडली पकड़ा दो तो उसको कुछ मालूम नहीं पड़ता है, और उसके बाद में भी अगर उसने कुछ बता भी दिया तो वो भी हंड्रेड परसेंट सही नहीं होता है। तो इसलिए चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। फिर भी अगर कुछ लोगों की इच्छा होती है कि भाई नहीं, हम राशि वाला नाम छुपा के रखेंगे, हम दूसरा नाम रखेंगे, तो भी चलेगा, कोई इसमें गलत नहीं है। लेकिन आप राशि वाला नाम देने से क्या होता है, चंद्रमा जिस राशि में बच्चे का जन्म होता है, जिस नक्षत्र में बच्चे का जन्म होता है, चंद्रमा उससे अपना संबंध बना के रखता है। तो हमारा जो नाम है वो हमारे मन का कारक होता है। हमारी जब इंद्रियां, जब हम सोते हैं ना तो हमारी सारी इंद्रियां सो जाती है, लेकिन एक ही इंद्रियां जागरूक रहती है, वो है कान। तो जब आप किसी को नाम से पुकारोगे, नाम से उच्चारण करोगे कि श्रवण बेटा उठ जाओ, तो वो सोया है फिर भी सुन के उठ जाएगा। लेकिन जो अगर सच में सोया है, जागा हुआ है, तो फिर वो नहीं उठेगा। <laughs> ठीक है, सोए हुए को जगाया जाता है, जागे हुए को नहीं जगाया जाता। तो वो कान के द्वारा वो उठता है। कान जब उसका श्रवण करता है नाम तो उठता है। क्यों करता है? क्योंकि चंद्रमा से उसका नाम कनेक्ट होता है, इसके लिए उठता है। तो इसलिए जब हम बच्चे को नाम देते हैं तो वो नाम उसके साथ जुड़ा होना चाहिए।
ठीक है, तो वो चंद्र राशि से जुड़ा होना चाहिए। तो अगर हम बच्चे को ऐसे नाम, ऐसे शब्द नाम देते हैं तो बच्चे के अंदर वैसे गुण और वैसी क्वालिटी आती है, क्योंकि चंद्रमा उसका कारक होता है। हमारे अंदर जो मन में चंचलता होती है ना, वो because of चंद्रमा। पूर्णिमा को बहुत सारे कार्य के लिए मना किया गया कि बहुत सारे अच्छे आ, मतलब कोई काम या पत्नी के साथ संबंध बनाना या कोई अलग कार्य करना हो तो पूर्णिमा अवॉइड किया जाता है। उसका कारण यह है कि जो चंद्रमा है वो जल का कारक है, जल को, पानी को अपने हाथ में कंट्रोल करके रखता है। तो जब आप देखिए पूर्णिमा के दिन में समुद्र में बहुत सारे उफान आते हैं, है ना, वो क्यों आते हैं? Because of चंद्रमा। तो हमारे शरीर में भी कितना प्रतिशत पानी है? सेवेंटी परसेंट। तो सत्तर प्रतिशत पानी है। तो जब पूर्णिमा आएगा तो क्या होगा? हम हमें भी अपनी ओर चंद्रमा खींचता है। इसलिए जो हमारा स्वभाव है उस दिन ऊपर उठ के आता है। आप प्रेम करने वाले हैं तो बहुत प्रेम आएगा, harekrsna बोलेंगे। गुस्सा आएगा तो बहुत आएगा उस दिन, आप देखना, खुद को नोटिस कीजिए आप। इसलिए पूर्णिमा और अमावस्या दो दिन को ज़्यादा विशेष माना गया है। इसलिए इन दिनों में थोड़ा संभाल के रहना चाहिए। और कोई बड़ा डिसीजन लेना हो, इनोग्रेशन करना हो, तो ये सब पूर्णिमा अमावस्या के दिन नहीं किया जाता है। इसीलिए नहीं किया जाता है क्योंकि आपका स्वभाव हाइट पे होता है उस दिन। कि जैसे समुद्र कैसे पानी को अपनी ओर एकदम ऊपर ऊपर उछालता है, उसी प्रकार हमारे शरीर में भी इतना पानी है कि चंद्रमा आकर्षित करता है हमें। तो चंद्रमा से नाम जुड़ा होता है, इसलिए बच्चे ऐसे नाम से ज़्यादा प्रेरणा होते हैं या ज़्यादा प्रेरित होते हैं, इसलिए उनको वो नाम देने से बहुत फर्क पड़ता है उनके ऊपर। तो इसलिए वैसा नाम देने से उनका स्वभाव, उनका वृत्ति, वो सब देखने को मिलता है, एज it is मालूम पड़ेगा। अगर आप अच्छा ज्योतिषी हैं और आपको नाम मालूम पड़ जाए कि इसका ये से नाम है, तो उस नाम से उस नाम से वे इसके पूरे स्वभाव को एनालाइज कर लेते हैं, केवल नाम सुन के। इसलिए और आगे आता है नामकरण। नाम का मतलब होता है हम जो नाम दे रहे हैं, करण मतलब होता है क्रिया। ऐसा नाम दो जो उसके अंदर क्रिया है। तो नाम कैसा देना चाहिए? भगवान से संबंधित नाम दीजिए, ऐसा नाम सुनने से उसका जीवन शुद्ध होता है। लड़के के नाम के पीछे अकार आता है, लड़की के नाम के पीछे आकार आता है। उदाहरण, लड़के का नाम कृष्ण है तो लड़की का नाम होगा कृष्णा, दीर्घ स्वर आएगा। तो कृष्णा किसका नाम है? द्रौपदी माता का, है ना। तो कृष्णा मतलब द्रौपदी माता हुए। कृष्ण कौन हुए? तो भगवान कृष्ण हो गए, ठीक है। और अश्विन नाम है लड़के का, तो लड़की का नाम क्या होगा? अश्विनी, दीर्घ स्वर आ रहा है, आप समझ रहे हैं साउंड इफेक्ट क्या आ रहा है? अश्विनी और अश्विन, ऐसा नाम खत्म हो गया। तो जो लड़के का नाम होता है उसमें लघु स्वर या सम, मतलब नॉर्मल स्वर होता है, लेकिन लड़की के नाम के पीछे दीर्घ स्वर होता है, जिससे नाम के बारे में मालूम पड़ता है कि लड़के का नाम है या लड़की का नाम है, ठीक है।
इसके अलावा नाम भी छोटा होना चाहिए। दक्षिण भारत में नाम कैसे दिया जाता पता है? कमलापति अपला जलम शंकर लिंगम जगपति राजू, <laughs> इतना बड़ा नाम दिया जाता है। और चाइना में आप चला जाइए तो हूँ शी हो गया नाम, है ना। तो नाम इतना छोटा भी मत दीजिए और नाम इतना बड़ा भी मत दीजिए। और नामकरण संस्कार जल्दी कराइए। ऐसा नामकरण तो आप बारह दिन में कर सकते हैं, नहीं तो पैंतालीस दिन में कर सकते हैं, नहीं तो हंड्रेड डेज में भी कर सकते हैं। लेकिन अगर नाम आपने जितना जल्दी कर लिया उतना अच्छा, क्योंकि अगर लेट नाम करोगे तो बच्चे का कुछ तो नाम हो ही जाएगा। कोई उसको चिड़िया बुलाएगा, कोई कौवा बुलाएगा, कोई छिपकली बुलाएगा, कोई बिल्ली बुलाएगा, तो लोग उसको कुछ ना कुछ अलग नाम रख देंगे। इससे बेटर है कि आप जल्दी से नामकरण कराइए और बच्चे का तुरंत नामकरण संस्कार हो जाए, ठीक है। तो नामकरण संस्कार के लिए भी ब्राह्मण आने चाहिए, यज्ञ होना चाहिए, दान होना चाहिए, ये सब विधि है। तो सूतक दस दिन के बाद खत्म हो जाता है, तो केवल स्नान करने से शुद्धि हो जाती है, कुछ नया कार्य करने की आवश्यकता नहीं है। और जब घर में ब्राह्मण आए तो विधिवत विधि होती है, मंत्रोच्चारण होते हैं और बालक को स्नान करा करके उसको सुंदर वस्त्र पहना करके, लड़का हो या लड़की, उसके लिए होता है। कहीं कहीं स्मृति शास्त्रों में ऐसा बोला भी गया है कि लड़के का नामकरण होता है लेकिन लड़की का नहीं होता है। पर ऐसा नहीं, हम लोग तो लड़के का भी कराते हैं, लड़कियों का भी कराते हैं, तो आप लोग चिंता मत कीजिए। लेकिन ऐसा कहीं कहीं सबका अपना अपना मत है। जैसे Simantonnayana संस्कार भी पहले बच्चे के लिए कर सकते हैं, दूसरे बच्चे के लिए कंपलसरी नहीं है, डिपेंड। पर कुछ लोगों का मत है कि करना चाहिए, कुछ लोगों का मत है कि नहीं करना चाहिए। जिनका मत है नहीं करना चाहिए वो इसलिए बोलते हैं क्योंकि जिसका ऑलरेडी गर्भ वो शुद्धि के लिए होता है तो वो तो हो चुका है, तो करने की क्या आवश्यकता है। और जो लोग कहते हैं कि वो करना आवश्यक है वो ये कहते हैं कि सोलह संस्कार में Simantonnayana भी एक संस्कार है, तो वो सोलहवां संस्कार होगा नहीं, मतलब उसका गिन के, तो इसके लिए वो दोनों आवश्यक है। तो ये मत के ऊपर निर्भर करता है आप किसकी कंपनी में हैं, पर हम लोग मोस्टली सारे लोगों का सभी संस्कार कराते रहते हैं, ठीक है। तो ये है नामकरण संस्कार। अब नामकरण संस्कार के साथ में जन्मदिन भी लोग मनाते हैं, हैप्पी बर्थडे टू you करते रहते हैं। तो चिन्मय मिशन जो है, जो लोग काफ़ी एक प्रकार का सांस्कृतिक प्रचार कर रहे हैं, उन्होंने एक बहुत अच्छा गीत जन्मदिन गीतम करके ये नया निकाला है, जो हम लोग भी इसका प्रयोग कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास अच्छे ऑप्शन में सबसे अच्छा ऑप्शन है कि ये जन्मदिन का गायन करना। आप हैप्पी बर्थडे टू you मत गाइए। अंग्रेजी सभ्यता को अपने पास लाने से अच्छा है उनकी सभ्यता को थोड़ा सा हम एक्सचेंज करके अपने ही वैदिक चीज़ों को आगे लाएं।
तो कम से कम सुभाषितान के जैसे श्लोक हैं ये। और जन्मदिनमिदम अयि प्रिया सखे शंतनोति ते सर्वदामुदम प्रार्थयामहे भवशतायुषी ईश्वर सदा त्वां च रक्षतु पुण्यकर्मणा कीर्तिम अर्जय जीवनम तव भवतु सार्थकम। बहुत सुंदर अर्थ है इसका, मैं इसको एक्सप्लेन कर ही देता हूँ कि आज जन्मदिनम इदम, हे मेरे प्रिय मित्र, हे मेरे सखा, आज तुम्हारा जन्मदिन है। शंतनोतु ते सर्वदा मुदम, तुम्हारा मन सदैव शांत हो और तुम सदैव अपने जीवन में आ, सुख समृद्धि से भरे रहो। प्रार्थयामहे भव शतायुषी, अब ये अर्थ को आपको समझ में आ रहा होगा कि मेरी ऐसी प्रार्थना है कि भगवान आपको सौ वर्ष की आयु दें। ईश्वर सदा त्वाम च रक्षतु, तो हम बोलते हैं कृष्ण सदा त्वाम च रक्षतु, कि भगवान कृष्ण सदैव तुम्हारी रक्षा करते रहे। पुण्य कर्मणा कीर्ति मर्जय, भगवान तुम सदैव पुण्य कर्म करो हे मेरे मित्र, और कीर्ति का अर्जन करो। जीवनम तव भवतु सार्थकम, अपने जीवन को सार्थक बनाओ। तो ये बोलना कितना अच्छा लगेगा, लेकिन हैप्पी बर्थडे चालू हो जाएंगे हम। तो ये करने के बजाय ये कीजिए। हाँ, ये बहुत अच्छा बात बताया माता जी ने। जन्मदिन तिथि पर मनाना चाहिए, जन्मदिन डेट पे नहीं मनाना चाहिए। आ, वो लास्ट वाला स्लाइड खोलो, उसमें ग्रेगोरियन कैलेंडर के बारे में मैंने बताया। बहुत अच्छा टॉपिक छेड़ा माता जी आपने, thank you. हाँ, वो देखो ग्रेगोरियन कैलेंडर का इतिहास मैंने लिखा है। हम्म ग्रेगोरियन कैलेंडर के अनुसार जनवरी के नए साल का पहला दिन होता है और इस कैलेंडर की शुरुआत पंद्रह सौ बयासी में पोप ग्रेगोरी तेरहवीं के तेरहवीं ने किया था और उसके पहले जूलियन कैलेंडर का प्रचलन हुआ था, जिसमें बहुत सी गलतियां मौजूद थी, जिन्हें दूर करने के लिए पोप ग्रेगोरी ने ग्रेगोरियन कैलेंडर बनाया। और ग्रेगोरियन कैलेंडर की मूल इकाई दिन जो होता है और उसमें टोटल तीन सौ पैंसठ दिन से मिला करके एक साल बनता है, लेकिन चौथे साल में दिनों की संख्या तीन सौ छाछठ होती है। ऐसे साल को लीप ईयर कहा जाता है। अब आपको इसकी रियल कहानी सुनाते हैं। तिथि के ऊपर बहुत महत्वपूर्ण बात है। आप बर्थडे मनाना डेट के हिसाब से छोड़ दोगे ये कहानी सुन के, <laughs> इसलिए ध्यान से सुनो। जो लोग बर्थडे मनाते हैं ना कि नहीं आज हमारा डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई है, फर्स्ट जनवरी है, ये वाला बर्थडे मनाते हैं, तो सुनिए ध्यान से।
ग्रिगोरियन एक राजा था, और ये सब कहाँ के हैं ना सब, वो हाँ मिस्र के और वहाँ के थे, नहीं मिस्र के नहीं, ग्रीस, हाँ ग्रीस, ग्रीस से ग्रिगोरियन, यस। तो जो ये लोग राजा थे, इसको बड़ा अहंकार था ग्रिगोरियन राजा को। तो इसने क्या किया, जो जूलियन कैलेंडर ऑलरेडी चल रहा था, ये जो कैलेंडर है ना सबका अपना अपना होता है। हमारे देश में हमारा खुद का कैलेंडर भी है जिसको हम लोग पंचांग कहते हैं। इसे ध्यान से याद रखिए, पंचांग किसे कहते हैं? जिसमें पांच अंग हो, तिथि, वार, नक्षत्र, करण, योग, इनको मिला के पंचांग होता है। तिथि, वार, नक्षत्र, करण, योग। अब ये सब आगे आएगा, आप लोग चाहिए तो लिख लीजिए। तो पंचांग के हिसाब से हम लोग हमारा कैलेंडर, तिथि अनुसार त्यौहार कब आना है, कब कौन से दिन आना है, उसके आधार पे हम लोग हमारा फेस्टिवल, हमारी एकादशी, हमारे कृष्ण जन्मोत्सव, राम जन्मोत्सव, उसी के आधार पे मनाते हैं। अंग्रेजी कैलेंडर के हिसाब से नहीं मनाते हैं। लेकिन हम लोग अपना जो जन्मदिन मनाते हैं वो अंग्रेजी के हिसाब से मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि दिन रात हम लोग वो इंग्लिश कैलेंडर ही फॉलो करते हैं। लेकिन आज का जो हमारा कैलेंडर है, जो ये ग्रिगोरियन कैलेंडर जिसको हम बोलते हैं, इस कैलेंडर को जो आप देखते हो ना, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, ये ग्रिगोरियन कैलेंडर है, ये हिंदी कैलेंडर नहीं है। तो ग्रिगोरियन कैलेंडर इसने क्या किया था, उसने बोला नहीं हम लोग हमारा कैलेंडर बनाएंगे, इसका नाम होगा ग्रिगोरियन। वो राजा अपने ही नाम से बोला, मेरे नाम से होना चाहिए। तो बोला अच्छा ठीक है बनाते, तो क्या करें, एक काम करो, आ, ऐसा तैयार करो कि हम लोग हमारे हिसाब से पूरा ईयर कंट्रोल करेंगे। तो सब जितने भी बुद्धिमान उसके मंत्री थे उन्होंने बोला हाँ ठीक है। तो बोला ठीक है, तो कब से स्टार्ट करें? बोला एक काम करो, आज से ही पहला दिन है, आज से एक जनवरी है, ऐसा डिसाइड कर लो। तो लोगों ने बोला हाँ ठीक है ठीक है चलेगा। तो एक तारीख लिख दिया, एक जनवरी ये ईयर से स्टार्ट किया हमने। तो एक जनवरी से उन्होंने स्टार्ट किया। तो एक जनवरी रोज ऐसा तीस तीस दिन का एक एक महीना बना दिया। अब ये तीस दिन भी क्यों आता है, इसके पीछे भी कारण है। चंद्रमा पंद्रह दिन बढ़ता है और घटता है, इसके लिए तीस दिन आता है। चंद्रमा के घटने बढ़ने के हिसाब से हमारा महीना बदलता रहता है। अभी कौन सा महीना चल रहा है बताओ हिंदी में? हाँ, महाराष्ट्र में ज्येष्ठ है, और अगर आप उत्तर भारत या वो साइड के रहेंगे तो वहाँ आषाढ़ चल रहा है। तो अभी कल परसों ये हो जाएगा, अमावस्या आ जाएगी, तो उसके बाद आषाढ़ महीना चालू होगा।
ठीक है, तो सुनिए ये सब कितना हमारा महत्वपूर्ण पार्ट है, जन्मदिन से रिलेटेड है ये। तो पहला है कि उसने कहा कि आज ही एक दिन होना, आज ही पहला जनवरी है, तो ऐसे करके तीस तीस दिन का उसने पूरे बारह महीने का कैलेंडर बना दिया उन लोगों ने। तो उन लोगों ने जब तीन चार साल के बाद देखा कि हमारा जो कैलेंडर है, जो एक तारीख आना चाहिए उसमें चार दिन का गैप हो रहा है चार साल के बाद। बोला अरे ये तो गड़बड़ हो गया। तो वो लोगों ने बोला अरे इसको अलाइनमेंट करो, ठीक से इसको सीधा करो। तो सभी बुद्धिमान उसके मंत्रियों ने फिर से क्या किया, तीस इकतीस तीस इकतीस करके महीना बना दिया। बोला अब सेट हो जाएगा। फिर कुछ दस पंद्रह साल बीत गए तो एक साथ पंद्रह दिन का गैप आ गया। बोले अरे अब क्या करें, ये पंद्रह दिन कहाँ से भरे, क्योंकि अभी जो एक तारीख आना चाहिए उसके कंपेयर में वो चौदह दिन के बाद आ रहा है। तो उसने राजा ने बोला, तो सबने बोला राजा ये तो कैलेंडर गड़बड़ हो रहा है हमारा, ये ठीक नहीं बैठ रहा है। तो राजा ने बोला क्या प्रॉब्लम है? बोला अरे चौदह दिन का गैप आ रहा है। तो बोला एक काम करो, चौदह दिन कैलेंडर से उड़ा दो। <laughs> तो सबको चौदह दिन वो हटाने के लिए वो लोग ने फरवरी के महीने को अट्ठाईस उनतीस पे कन्वर्ट कर दिया, जो अभी तक उसको लिप ईयर बोलते हैं। और वो अट्ठाईस उनतीस कुछ कर नहीं रहे हैं, वो सिर्फ भर रहे हैं उनका कैलेंडर, कि वो डेट का जो गैपिंग हो रहा है वो गैप ना हो, इसके लिए वो अट्ठाईस उनतीस अट्ठाईस उनतीस करते हैं। हमारे में ऐसा कोई महीना आता है कि चंद्रमा अमावस्या नहीं आएगा आज, या पूर्णिमा नहीं आएगी अब, ऐसा होता है क्या? लेकिन ये लोगों ने वो वाला माइंड को सेट करके उसको सीधा किया हुआ है। तो आपको समझ में आया कि चौदह दिन ही साल के गायब कर दिए जिसने, उसका झूठा कैलेंडर लेके हम अपना डेट ऑफ बर्थ मानते हैं। सोचिए आप, हम लोग, हमारे पास तिथि है, नक्षत्र है, करण है, योग है, जो तारा के आधार पे है, सूर्य के आधार पे है, ग्रह के आधार पर है, हम उसका पालन नहीं कर रहे। हम अपने बच्चों को भी तिथि का बात नहीं बताते हैं, डेट का बात बताते हैं। और वो डेट ऐसा हो चुका है कि हमें डेट ही समझ में आता है। आज भी हमारे भक्तों को एकादशी कब है ये समझने में इतनी कठिनाइयां होती हैं। उसका कारण क्या है? क्योंकि अपना कैलेंडर हम लोग फॉलो ही नहीं करते। पंचांग अगर आप जानेंगे तो रोज प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ, पंचम, षष्ठम, सप्तम, अष्टम, नवम, दशम, एकादश, द्वादशी, त्रयोदशी, चतुर्दशी, पूर्णिमा या अमावस्या, यही आएगा। तो एकादशी मतलब ग्यारहवां नंबर जो तिथि आएगा। तो हमारा जन्म जनरली पंद्रह दिन के अंदर ही होता है, या तो हम अष्टमी में जन्म लेंगे या सप्तमी। देखो कृष्ण जन्म अष्टमी, राम नवमी, फिर वामन द्वादशी। ये क्या है? तिथि के अनुसार आ रहा है और कुछ नहीं है, सिर्फ तिथि ही है। वैसे हम लोग जब भगवान अपना बर्थडे तिथि में मनाते हैं तो हम लोग को भी उनसे सीखना चाहिए ना। <laughs> तो हमें भगवान नहीं बनना चाहिए, भगवान के जो नियम है वैसे पालन करना चाहिए।
तो तिथि के अनुसार आप जन्मदिन मनाइए और जन्मदिन के अंदर आप सभी लोग बच्चों को केक काटना ना सिखा करके कम से कम उनके साथ में दीप जलाना सिखाइए। देखिए दीप जलाते हुए छोटे बच्चे दीप जला रहे हैं और हम लोग ये क्रिया करते हैं। ये हम लोग काफ़ी सारे स्थानों पर हम लोग ये क्रिया चालू कर चुके हैं। हमारे मुंबई के कई सारे क्षेत्र में लोग कर रहे हैं और अहमदाबाद में कर रहे हैं, दिल्ली में कर रहे हैं, गुजरात के कुछ भाग में कर रहे हैं, महाराष्ट्र के कुछ जगह कर रहे हैं, कर रहे हैं लोग ये सब विधि। तो हम क्या कराते हैं बर्थडे के दिन में बच्चों को, हम लोग, अब बच्चे तो बच्चे हैं, वो तो सब जगह देखते हैं भाई बर्थडे मनाया जाता है तो हमारे लिए भी कुछ होना चाहिए। तो आप उसको रिप्लेस नहीं कर सकते कि नहीं हम बस kirtan करेंगे और बर्थडे नहीं मनाएंगे। उनको कुछ तो चाहिए कि हमारे लिए भी होना चाहिए। तो बच्चों के लिए हम उसके बिहाफ में क्या कर सकते हैं, उसके अगेंस्ट में क्या चेंज क्या कर सकते हैं, वो हम बता रहे हैं आपको। पहला है कि आप घर में उस दिन सारे बच्चों को बुलवाइए, सभी बच्चों के सामने केक मत रखिए। केक आप बच्चों को रोज खिलाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बर्थडे के दिन केक मत लाइए। केक को इतना वैल्यू क्यों? क्या दिया है केक ने हमें? शक्कर ही तो है, पूरा भरा हुआ शक्कर। वो खाने से वो डाइजेस्ट भी नहीं होता बॉडी में। लेकिन हम लोग ले भर भर के, अब तो खाते कम लगाते ज़्यादा है तो, लेकिन वो केक कौन सा अच्छा आइटम है? लेकिन केक काटना, और काटना हमारे में कोई संस्कृति नहीं है। हमारे यहाँ कोई काटने की संस्कृति नहीं, हमारे यहाँ जोड़ने की संस्कृति है, दीप प्रज्वलित करने की संस्कृति है, दीप बुझाने की संस्कृति नहीं है। गरुड़ पुराण के अनुसार जो व्यक्ति मुंह से दीप को बुझाता है फूंक मार के, उसको अगले जीवन में अंधा बनना पड़ता है। और आप बर्थडे के दिन में हैप्पी बर्थडे टू you चालू, मतलब अगले जन्म बेटा पक्का तू अंधा होने वाला है। और ये होंगे ही होंगे। इसमें रूल्स आर रूल्स। आप नियमों का आप उल्लंघन करेंगे और अपेक्षा करेंगे हमने गलती से किया, तो गलती से सिग्नल तोड़ने से आपको क्षमा नहीं मिल जाएगा। Rules are rules. तो इसके लिए जब भी आप जन्मदिन मनाएं, कम से कम दीप जलाने की शिक्षा दीजिए बच्चों को। अग्नि को बुझाने की शिक्षा हमारे शास्त्रों में नहीं है। मैं एक जगह यज्ञ करने गया था, तो एक छोटा सा बच्चा, हमने ये दीप, जैसे ये समय है, हमने इसमें दीप जलाए हुए थे, तो वो बच्चा इसे जलता हुआ देख करके आके बार बार फूंक मार रहा है। तो क्या ये बच्चे की गलती है? उसके माता पिता की गलती है, क्योंकि उन्होंने उसको शिक्षा दिया है बेटा फूंक मारो आग को, तो फूंक मारता है।
तो हमने ऐसी शिक्षाओं को अपने पास जोड़ रखा है। चलिए आजकल हमारे भक्त लोग कम से कम वो मोमबत्ती को बुझाते तो नहीं हैं, लेकिन केक काटने का विधान तो अभी हमने भी बना रखा है। तो इसको रिप्लेस कीजिए। आप केक खाइए ना, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, मुझे भी बहुत पसंद है, लेकिन आप बर्थडे के दिन बच्चों के सामने केक को मत रखिए, उसको वैल्यू मत दीजिए। आप उसकी जगह क्या रख सकते हैं, खोए का यानी दूध का खोआ होता है ना, क्या बोलते हैं हम लोग उसको, मावा, उसका एक गोवर्धन बनाइए, उसमें बच्चों के हाथों से डिजाइन कराइए, उसमें ड्राई फ्रूट की आंखें बनाइए, नाक बनाइए, होठ बनाइए, हाँ गोवर्धन की आंखों का। मेरे पास वो सारे फोटो मिल नहीं पाए, इसके लिए हम नहीं लगा पाए इसमें। तो गोवर्धन बनाइए, और या तो कुछ नहीं है मावा का नहीं कर सकते तो रवे का बनाइए, रवा के आटे का, रवा का बनाइए अच्छा से, उसमें केला या पाइनएप्पल किसका भी मिक्सचर करके बहुत अच्छा हलवा बनता है, आप उसका पिरामिड बना दीजिए। और वैसा गोवर्धन पर्वत बनाइए और गोवर्धन पर्वत को डिजाइन कीजिए, और सभी बच्चों के हाथ में जब उसको हम लोग ये गाएंगे ना हैप्पी बर्थडे, उसकी जगह हम लोग क्या गाएंगे, जन्मदिनमिदम अयि प्रिया सखे शंतनोतु ते सर्वदा मुदम प्रार्थयामहे भवशतायुषी ईश्वर सदा त्वां च रक्षतु पुण्यकर्मणा कीर्तिमर्जय जीवनं तव भवतु सार्थकम। तो ऐसे गाना सभी बच्चों को शिक्षा देना और सभी के हाथ में दीप रेडी करके रखना, उनको बोलना दीप किसको दिखाना है, गोवर्धन जी को दिखाना है। तो वहां पर भगवान के एक छोटे से फोटो रखिए गोवर्धन जी की, और गोवर्धन जी आपने बना रखा है, उनको दीप दिखाइए और दीप चारों तरफ जला के सजाइए, देखिए कितना सुंदर लगेगा। और उसके बाद में वही दीप जलाने के बाद बच्चों के साथ मिल करके उसकी परिक्रमा करनी चाहिए, जैसे गोवर्धन परिक्रमा करते हैं तो उसी प्रकार जय राधा जय कृष्णा जय वृंदावन ऐसा गा के भजन गाते हुए परिक्रमा करनी चाहिए। चार परिक्रमा, ग्यारह परिक्रमा कराइए बच्चों को, बच्चे लोग तो खूब आनंद लेते हैं इसमें। तो ऐसी परिक्रमा कराई तो बच्चे एंजॉय करते हैं, हाँ हमारा बर्थडे हुआ करके। और उसके बाद में आप बच्चों को और एंजॉयमेंट करने के लिए जादूगर बुलाइए घर पे, कोई अच्छा मैजिकल ट्रिक्स दिखाते हो, ये सब बच्चों को पसंद आता हो। कोई हास्य कविता सुनाता हो बच्चों के लिए तो वो उनको सुनाइए, इससे उनकी नॉलेज बढ़ती है। या उनको कुछ ऐसा गेम टाइप खिलाइए कि वो बच्चे जो हैं वो गेम खेलने में बहुत उत्सुक होते हैं। कोई पजल्स होता है, कुछ होता है, तो बताते हैं कि ये इसको जो कंप्लीट करेगा वो जल्दी आएगा, उसको हम प्राइज़ देंगे। प्राइज़ हम सबको देते हैं, लेकिन एक को बताते हैं कि कौन पहले करेगा। तो इस प्रकार से आप बच्चों का जन्मदिन सेलिब्रेट कर सकते हैं। ये होती है वैदिकता से हम सेलिब्रेशन लाएंगे।
जिससे हमारे बच्चे अपने जन्मदिन को भी बहुत सुंदर तरीके से मनाएंगे। और उसी दिन बच्चों के हाथों से गरीबों को दान कराइए। ब्राह्मण को तो दान करना ही चाहिए, उसमें कोई प्रश्न ही नहीं है, लेकिन जाकर के गरीब बच्चों को अपने हाथों से कुछ वस्त्र दान करना, कुछ भोजन दान करना, पेन पेंसिल देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो जो गरीब व्यक्ति है उसके लिए वस्त्र मिल जाए, भोजन मिल जाए, यही उसके लिए सबसे बड़ा सुख है। आप उसको छोटा मोटा गिफ्ट मत दीजिए, जाओ बेटा एक चॉकलेट बांट के आओ, ये इतने से चॉकलेट में क्या होता है, कम से कम खिलाओ तो एक अच्छा सा कुछ वस्तु खिलाओ तो पेट भी भरे तो आशीर्वाद भी निकलेगा। चॉकलेट तो लोग खा के ऐसे फेंक देते हैं, या कितने लोग तो खाते भी नहीं फेंक देते हैं। इसलिए खिलाना ही है तो लोगों को कुछ अच्छा वस्तु लाइए, लाइक समोसा दीजिए या भगवान का अच्छा भोग लगा हुआ कोई रसगुल्ला रसमलाई दीजिए ना। लोग वैसे भी बर्थडे में खर्च करते हैं, आप क्यों नहीं करते? करना चाहिए। हाँ, तो इस प्रकार से हम लोग बच्चों का सेलिब्रेशन कर सकते हैं, दान कर सकते हैं। और उस समय जब बच्चे के सामने जो गरीब बच्चे आएंगे उनको देने की जब वो भावना रखेगा, जब देगा तो उसके जीवन में एक संस्कार जाएगा कि मेरे पास तो मुझे मिल रहा है लेकिन इनके पास तो मिल भी नहीं रहा है। तो हमेशा जीवन में वो प्रयत्न करेगा कि कैसे मैं इनका दुख दूर करूं। और यही है वैष्णव वृत्ति, पर दुखे दुखी। अभी क्या हो गया है, वैष्णव धर्म तो है ही नहीं किसी के पास, इसलिए पर दुखे सुखी हो रहे हैं सब। एक डॉक्टर कब खुश होता है? जब पेशेंट नहीं आता है। <laughs> एक वकील कब खुश होता है? जब सब लोग शांति से रह रहे हैं। हाँ, तो कौन खुश होता है? ये सब पर दुखे दुखी वाला फॉर्मूला, पर दुखे सुखी वाला फॉर्मूला है। और वैष्णव वृत्ति से अपोजिट में है, पर दुखे दुखी। आपके घर में दुख आएगा तो उसके घर उसको भी लगेगा ये मेरा दुख है। यही वैष्णव धर्म है। तो हमारे यहाँ हम लोगों को यही शिक्षा बच्चों में देनी है। चलिए नेक्स्ट आता है निष्क्रमण संस्कार। यह अभी हमने रिसेंटली किया था गोपीनाथ मंदिर में ही। यस यस, अरे धन्यवाद प्रभु जी। चूंकि मुझे भागना है इसलिए मैं कुछ चीज़ें मुझसे छूटती जा रही हैं। बहुत अच्छा प्रश्न है कि Jaatkarma के लाभ क्या हैं। पहला लाभ यह है कि बच्चे के अंदर आ, उसकी बुद्धि जो है, मस्तिष्क जो है वो तीव्र होती है, इसलिए उसको मेद जनन क्रिया कहते हैं, यानी उसकी बुद्धि तीव्र हो उसके लिए। और दूसरा होता है कि जब बच्चा माँ के गर्भ से बाहर आता है ना, तो तुरंत हवा जलवायु उसके लिए बदल जाता है। पहले अंदर गर्म होता है लेकिन बाहर आते हैं ठंडा गर्म महसूस होता है उसे, तो उसके शरीर में कफ और पित्त का वृद्धि होता है, जिसको घटाने के लिए आयुर्वेद में शहद और घी को चटाने से वह सब शांत होता है। इसके लिए यह Jaatkarma संस्कार कराया जाता है। बस इतना ही। सज्जन पुरुष हो, कोई घर के अपने गुरु हो, कोई हमारे बहुत परिवार के जो ब्राह्मण हो, बड़े वरिष्ठ ब्राह्मण, उनके द्वारा कोई भी करा सकते, लेकिन उस समय वो अवेलेबल होने चाहिए ना, उसी टाइम वो करने चाहिए। ये महत्वपूर्ण कार्य है, वो नहीं होता है, वो होगा तो कर सकते हैं।
या घर में आए तो घर में आप उनके हाथों से करवा सकते हैं, तो वो सब है। लेकिन वो अब आप कोई श्रेष्ठ पुरुष अगर घर का है तब तो ठीक है, कोई बाहर का अगर आ रहा है तो उसको तो आपको कुछ देने के लिए करना पड़ेगा और आप दस दिन तक ध्यान नहीं कर सकते, तो ये सब भी बातें हैं। हाँ, तो वो उनको बोलने का कि अभी जब जन्म, अभी उसका नामकरण करेंगे तो हम दे देंगे, तो बोलते हैं नहीं तो अरे ऐसा नहीं मिलेगा, बट ऐसा कुछ नहीं है। वो लोग सिर्फ अपना काम करने के लिए आपको फोर्स करते हैं, आप उनके आवेश में मत आइए, आप उनको बोलिए अभी हमने नामकरण किया नहीं, हम बारहवें दिन पे नामकरण करेंगे जब भी आपको नाम देंगे। तो ब-, ब-, बर्थ सर्टिफिकेट तो बाद में भी बनता, महीनों के बाद भी बनता है, ऐसा कुछ नहीं है। वो सिर्फ उन लोगों को अपना काम खत्म करना है, इसके लिए सब करते हैं। देखो कानून बनाया गया है हमारी सुविधाओं के लिए, हम कानून के लिए नहीं बने हैं, ठीक है। नियम जो बने हमारे लिए बने हैं, हम नियम के लिए नहीं बने हैं। तो इसलिए ये नियम सब जो भी लागू हो रहा है हमारे लिए हो रहा है, हम नियम के लिए नहीं लागू हो रहे ठीक है। आराम से कीजिए, लेकिन आराम से कीजिए, कोई इसमें ये कहा ही नहीं है। हाँ, और कोई प्रश्न किसी का? जितना जल्दी हो चलेगा, क्योंकि कभी-कभी होता ही है कि स्त्री जो होती है उसको 45 डेज लग जाता है शुद्धि होने में, और दूसरा भी है कि उसका जैसे मान लीजिए सिजेरियन हुआ है, कुछ भी हो तो रिकवरी में बहुत टाइम चला जाता है। तो इसके लिए नामकरण के लिए 100 डेज दिया, यहाँ तक कि एक साल का समय दिया गया है कि आप एक साल में कभी भी कर सकते हैं। इसलिए गर्गाचार्य भी देखो कहाँ आए थे, बाद में आए थे। कृष्ण लगभग कितने लोगों को जब तक सफाई कर चुके थे तब गर्गाचार्य को भेजा गया था नामकरण करने के लिए। तो लगभग ये सब चलता है, थोड़ा लेट फास्ट होता है, it's okay. इसके लिए इसलिए कंपलसरी टाइम नहीं बताया, बट बताया कि मिनिमम आप ये डेज से करवा सकते हैं, आप जितना जल्दी हो, as as soon as possible. नहीं, अक्षर लेकर के नाम को रखना है, लेकिन नाम को मन में रखना है। जब नामकरण संस्कार होगा तो उसी दिन उसको रजिस्ट्रेशन बोलते हैं हम लोग, कि संस्कार वाले दिन ही उसका नाम होना है। उसके पहले आपको नाम अनाउंस ही नहीं करना है किसी को। जो भी नाम है वो नाम उधर ही रहने दीजिए। जब नाम लोग अनाउंस करेंगे हम, तो पब्लिकली जब अनाउंस करेंगे तो नामकरण के दिन ही करेंगे, उसके पहले हम किसी को नहीं बताते, इवन पत्नी को भी नहीं बताया जाता है। वो विधि हमारे वैष्णव में ही विधि है कि अपनी पत्नी के बाएं कान में पहले बोलो, फिर अपने बच्चे के दाहिने कान में बोलो, फिर सबको अनाउंस करो नामकरण, ऐसा। हाँ, यस यस, हाँ, उस दिन उसको सबके आगे उजागर कीजिए, ऐसा है। तो वही है कि आप नाम चॉइस कीजिए। अभी जैसे परम पूज्य radhanathswami महाराज के द्वारा हम लोगों ने कई सारे बच्चों के नामकरण कराए। तो महाराज जी क्या कहते हैं, पहले लोग है ना महाराज को बोलते थे महाराज आप नाम दीजिए, तो महाराज अपनी इच्छा से स्वेच्छा से कोई भी नाम देते थे। तो बहुत सारे लोग बोलने लगे नहीं महाराज हमको तो ये वाला नाम चाहिए था, आपने ये ऐसा रखा। तो कितने लोग नाम नहीं रखते थे, गुरु महाराज ने भी दिया तो भी नहीं रखते थे। ऐसे कुछ लोग हैं, ऐसे इक्का दुक्का है खैर।
तो लेकिन फिर फिर महाराज जी ने देखा कि लोगों की भावना है, उसको थोड़ा उनका भी सम्मान करना चाहिए। तो महाराज जी देखो, गुरु गुरु का आशीर्वाद देखो, प्रेम देखो। तो परम पूज्य radhanathswami महाराज ने क्या किया, उन्होंने कहा कि एक काम करो, आप अपने चॉइस से पांच नाम मुझे दे दो, उनमें से मैं आपको कोई एक नाम दे दूंगा। <laughs> ये होता है गुरु। <laughs> तो अभी जनरली क्या होता है, कोई भी महाराज जी को अगर नामकरण कराना होता है तो महाराज जी को, जो महाराज जी के विशेष कोई पर्सनल असिस्टेंट होते हैं, तो वो इनके पास नाम भेजते हैं कि महाराज जी ये पांच नाम, अरे महाराज जी के पास में ये नाम दीजिए। तो वो ये महाराज जी को नाम देते हैं और महाराज जी वो नाम देख करके उनमें से एक सेलेक्ट करके दे देते थे, यही नाम। तो अभी बहुत सारे नामकरण ऐसे ही हो रहे हैं जनरली। और हाँ, एक विशेष रिक्वेस्ट है हमारे सभी iskcon भक्तों से कि आप अपने बच्चों का नाम गौरांग, कृष्ण और लड़कियों का राधिका, बस इतना ही नाम मत रखिए, और भी नाम ऑप्शन है, प्लीज़ ढूंढिए, क्योंकि मैंने इतने नामकरण कराए उसमें से सिक्सटी परसेंट बच्चों का नाम गौरांग है। <laughs> तो कृपया आप गौरांग और कृष्ण ये दो नाम के अलावा कृष्ण के बहुत सारे सहस्त्र युग धारणे नमः, जो भगवान हजारों युगों को धारण करते हैं उसके अनुसार उनके नाम भी हैं, तो उनके कोटि कोटि नाम हैं, आप उनमें बहुत सारे नाम हैं, इसको चॉइस कीजिए। केवल गौरांग नाम मत रखिए, वरना एक समय ऐसा आएगा हमारे यहाँ पर जब हम सभी भक्तों को कहेंगे गौरांग वन इधर आओ, गौरांग सेवन इधर आओ, ए गौरांग फिफ्टी वन तो कहाँ गया था, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए <laughs> नामकरण में एक ही नाम मत रखिए, क्योंकि ज़्यादा हमारी सोसाइटी ऐसी कि हम सभी यहीं आसपास रहने वाले हैं, बार बार हमारा टकराव होगा भक्तों के बीच में। तो हम गौरांग प्रभु, जैसे आज हम गौरांग प्रभु कहते हैं तो हम सभी का ध्यान तुरंत जाता है हमारे गौरांग प्रभु, लेकिन आगे चल करके सबका नाम गौरांग गौरांग सुन करके, अभी मैंने मेरे हाथों के द्वारा कम से कम मुझे याद है मैंने बीस पच्चीस बच्चों का नाम गौरांग रखा है मैंने अपने हाथों से। तो आप सोचिए कि कितना गौरांग नाम चल रहा है। तो ये नाम ज़रा कम कीजिए, रिक्वेस्ट है, पर्सनल एकदम हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, जिनके भी बच्चों का भविष्य में नाम हो गौरांग नाम मत रखिए, गौरांग निधि रखिए, गौरांग चरण रखिए, चलेगा, सिर्फ गौरांग नाम मत रखिए। <laughs> ठीक है, मुझे गौरांग नाम से वो बात नहीं है, लेकिन कहने का मतलब है हमारे लिए कठिनाई हो जाएगी कि हमें समझने में कि गौरांग किसका नाम है करके, कि वो गौरांग प्रभु की बात कर रहे हैं कि ये गौरांग प्रभु की बात कर रहे हैं, ऐसा होगा। ठीक है, ये अपने अनुभव के आधार पे रिक्वेस्ट था।